Hi guys, welcome to BTS Bridge to Success में आप सभी लोगों का स्वागत है। कैसे हैं आप लोग? I think and I hope शानदार, जानदार और जबरदस्त तो आप हैं ही। ठीक है, पिछले लेक्चर में जो प्रीवियस लेक्चर मैंने दिया था, लेक्चर नंबर टू, उसमें हम लोगों ने स्ट्रेस के बारे में काफी कुछ बहुत डिटेल से हम लोगों ने देखा था कि स्ट्रेस जनरेट कैसे होता है, नॉर्मल स्ट्रेस क्या होता है, शियर स्ट्रेस का जनरेशन कैसे होता है, शियर स्ट्रेस होता क्या है, टाइप्स ऑफ नॉर्मल स्ट्रेस देखा था, टाइप्स ऑफ शियर स्ट्रेस देखा था। अब हम लोगों ने पिछले लेक्चर में एक चीज मैंने किया था जो आप लोगों ने भी गौर किया होगा कि सारे के सारे जो सेक्शंस थे वो एक ही प्रिज्मेटिक बार टाइप पे मैंने लिया था। अब प्रिज्मेटिक बार एक आ गया वर्ड, वो हम लोग देखेंगे, धीरे धीरे आगे बढ़ेंगे, हम लोग को समझ में आएगा कि प्रिज्मेटिक बार क्या है। उसके ऊपर हमने या तो टेंसाइल फोर्स लगाया था, मतलब यूनी एक्सियल लोडिंग, यूनी का मतलब वन, एक्सिस का मतलब समझ में आता है, लोडिंग का मतलब हमने लोड लग डाला था। यूनी एक्सियल लोडिंग के बारे में ही हम लोगों ने बात करना स्टार्ट किया था और उसी पे हम लोगों ने खत्म किया था। कुल मिलाकर के हम लोगों ने नॉर्मल स्ट्रेस, शियर स्ट्रेस कैसे जनरेट होते हैं, क्या होते हैं, हम लोग इसके बारे में कंप्लीट पढ़ लिए थे। मैं जस्ट बताने ही वाला था तो मैं वहीं से स्टार्ट करता हूं। देखो, हम लोगों ने स्ट्रेस कैलकुलेट किया है, स्ट्रेस मेजर नहीं किया है। स्ट्रेस कैलकुलेट किया है, स्ट्रेस मेजर नहीं किया है, क्योंकि स्ट्रेस जो है इंटरनल बॉडी के अंदर जाकर के या इंटरनल रेसिस्टिव फोर्स को रेसिस्ट करने वाला जो फोर्स है, एक्सटर्नल लोड को इंटरनल रेसिस्टिव जो फोर्स है, उसका पर यूनिट एरिया को हम लोग क्या बोलते हैं? स्ट्रेस बोलते हैं। क्या बोलते हैं? स्ट्रेस बोलते हैं। इसका मतलब स्ट्रेस जो है, स्ट्रेस जो है ये मेजरेबल क्वांटिटी नहीं है, आप इसको निकाल सकते हो। कैसे निकाल सकते हो हम लोग इस पे भी देखेंगे, धीरे धीरे हम लोग को समझ में आएगा कि क्या है। ये चीजें तब समझ में आएगा जब हम लोग स्ट्रेन का कॉन्सेप्ट समझेंगे, तब हम लोग को थोड़ा थोड़ा समझना स्टार्ट कर, करना स्टार्ट करेंगे हम लोग वहां से कि क्यों कैसे आ रहा होगा, कैसे डेवलप हो रहा होगा, हम लोग उस पर देखेंगे। अब मैं थोड़ा सा इसको वर्सेटाइल बनाता हूं और इस टॉपिक, ये जो टॉपिक अभी मैं कवर करने वाला हूं ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है।
हालांकि बहुत ज्यादा इसका आपको डायरेक्ट यूज नहीं मिलेगा, लेकिन सोचने के लिए, समझने के लिए ये बहुत जरूरी है और यही इसी के थ्रू हम लोग फिर ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ स्ट्रेसेस में हम लोग जाएंगे, प्रिंसिपल स्ट्रेसेस का उसमें हम लोग यूज करना स्टार्ट करेंगे बाद में। आज मैं बस सिस्टम को समझाता हूं कि सिस्टम है क्या। अब बड़े ध्यान से आप समझिएगा कि कोई भी बॉडी हम लोग लेकर के चल रहे हैं। अच्छा, एक क्वेश्चन और उठता है, बच्चे लोग डिमांड करते हैं कि सर स्ट्रेस तो इंटरनल रेसिस्टिव है, तो प्रेशर और स्ट्रेस में क्या डिफरेंस है? मैं इस लेक्चर के लास्ट में बताऊंगा कि क्या डिफरेंस है। अभी मैं मेन टॉपिक पे फोकस करना चाहता हूं, ये हम लोग देखेंगे, ठीक है। अब ध्यान से समझिएगा आप आराम से कि मैं इसको थोड़ा सा वर्सेटाइल करना चाह रहा हूं, इसको मैं जनरलाइज करना चाह रहा हूं कि लोडिंग किसी भी बॉडी के ऊपर लग कैसे रहा होगा। सपोज दैट जनरल कंडीशन, कोई एक बॉडी हमने मान लीजिए ले लिया, इसका खुद का कोई थिकनेस इस तरीके से अवेलेबल है। मान लीजिए इस पॉइंट के ऊपर अगर मैंने नाम दे दिया Q पॉइंट है, इसके ऊपर कोई एक फोर्स F1 लग रहा है, कोई एक फोर्स F2 लग रहा है, कोई एक फोर्स F3 लग रहा है, कोई एक फोर्स यहां पे F4 लग रहा है। एक आर्बिट्री, आर्बिट्री बॉडी मैंने ले लिया और उसके ऊपर मैं आर्बिट्री फोर्स लगा दिया और मैं इस पॉइंट को एनालिसिस करना चाहता हूं कि इस पॉइंट के ऊपर, इस पॉइंट के ऊपर, इस लोकेशन के ऊपर कौन-कौन से फोर्स लग रहे हैं, ये मैं जानना चाहता हूं, ठीक है। उसको जानने के लिए मैं एक चीज मंगवाना चाहता हूं। हां, अब मैं क्या किया समझिएगा, बड़े ध्यान से आप समझना है कि क्या मैं कर रहा हूं। इस बॉडी को मैं ऐसे करके कट कर दिया। कैसे कट कर दिया, बड़े ध्यान से देखिएगा। इस पॉइंट के ऊपर मैं कहीं पे देख रहा हूं, ये कहीं पे एक पॉइंट है, इसको मैंने क्या कर लिया, इस तरीके से कट कर दिया। इस तरीके से क्या कर दिया, कट कर दिया। नहीं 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 नहीं, वो कार्टून वहां उस रूम में बेड पे रखा हुआ। अब ध्यान से देखिएगा, इसको मैंने क्या कर लिया, कट कर लिया। कट करते ही ये जो सिस्टम बन के आ रहा होगा, जो दिख रहा होगा, वो ऐसा दिख रहा होगा और इस तरीके से दिख रहा होगा, और यहां से इस तरीके से ये कटिंग इस तरीके से, यहां से इस तरीके से आपको इस तरीके से दिखना स्टार्ट करेगा। This is the force F1, this is the force F4, this is the force F3। इधर दिख रहा है, मैं इधर दिखा रहा हूं, कोई बात नहीं। यहां पे कोई पॉइंट है, यहां पे कोई पॉइंट है, इस पॉइंट के ऊपर मैं कट करके देखना चाह रहा हूं, ठीक है, इस पॉइंट को मैं कट करके देखना चाह रहा हूं, इस पॉइंट के ऊपर फोर्स कैसा लग रहा है। बड़े आराम से आप देखते चलिए जाइएगा कि क्या हो रहा होगा। इसको मैंने कट किया, इसका मतलब ये जो डायरेक्शन है, ये डायरेक्शन को हम लोग थोड़े देर के लिए मेजरमेंट के लिए ये एक्स डायरेक्शन मैं ले रहा हूं और ये वाई एक्सिस है और ये क्या है, जेड एक्सिस है। अगर मैं इस पॉइंट के ऊपर फोर्स लगा रहा हूं तो इसके ऊपर एक नॉर्मल फोर्स आ रहा होगा और एक इसके ऊपर इस तरीके का फोर्स आ रहा होगा और एक इसके ऊपर फोर्स आ रहा होगा इस तरीके से, ठीक है। थोड़ा सा डायग्राम को मैं बना नहीं पाया ढंग से, यहां से इस तरीके से मैं दिखाता हूं तब ये यूनिफॉर्म दिखेगा, तब आपको ज्यादा अच्छा से समझ में आएगा कि ये हो रहा है, ठीक है। यहां से ये एक्सिस पे, जेड एक्सिस पे हम लोग फोर्स लगा पा रहे हैं। मतलब एक पॉइंट जो था एक्स एक्सिस के परपेंडिकुलर मैंने कट कर दिया, मैंने क्या बोला, एक्स एक्सिस के परपेंडिकुलर मैंने कट कर दिया, और ये जो डायरेक्शन हुआ इस डायरेक्शन में एक्स डायरेक्शन है, इसमें इसके कॉरस्पॉन्डिंग जो फोर्स आ रहा होगा दैट इज एफ एक्स मैं बोल रहा हूं, और इस डायरेक्शन में ये वाई डायरेक्शन है तो इसको मैं बोल रहा हूं एफ वाई, और यहां पे जो डायरेक्शन जेड है तो यहां पे मैं बोल रहा हूं एफ जेड मैं बोल पा रहा हूं। क्या मैं बोल रहा हूं, एफ जेड। अब मैं देखना ध्यान से, मैं जस्ट बताना चाह रहा हूं कि ये जो पॉइंट है छोटा सा है, छोटा सा एरिया है तो छोटा सा फोर्स होगा, छोटा सा फोर्स होगा तो मैं डी एफ एक्स लिख रहा हूं, डी एफ वाई लिख रहा हूं और डी एफ जेड लिख रहा हूं। क्लियर है? D F X, D F Y और D F Z. Z axis में ये आ रहा है, वाई एक्सिस में ये आ रहा है, एक्स एक्सिस में ये आ रहा है। बड़े आराम से समझना, आज क्रिस्टल क्लियर होने वाला है कि क्या हो रहा है। अब इसी एक्सिस के कॉरस्पॉन्डिंग अगर मैं इस फोर्स को, इस मॉलिक्यूल को मैं एक क्यूबिकल के फॉर्म में लेके आना चाह रहा हूं तो मैं क्या बोलूंगा, ये हम लोग को देखना स्टार्ट करना होगा कि क्या हो रहा है। ठीक है, अब हम लोग को समझ में आएगा कि क्या है। इस पॉइंट को, इस पॉइंट को मैं एक क्यूब को, इस पॉइंट को मैं लेके आया, उसको जूम करके मैं एक क्यूबिकल शेप में दिखाना चाह रहा हूं। अब मैं इसको हटाता हूं, ठीक है, अभी जस्ट समझ में आएगा कि क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है, फोर्स कैसे लगते हैं, कैसे हम लोग बात करते हैं। मान लीजिए एक क्यूब है ये इस तरीके का, बड़े आराम से आराम से समझेंगे। बेस बनाना बहुत जरूरी है मेरे दोस्त।
ठीक है, ये है इस तरीके से, इस तरीके से, ठीक है, क्लियर है ना। यहां पे जो फोर्स लग रहा होगा एक्स डायरेक्शन में, this is the X direction, this is the Z direction और this is the Y direction. अब इसको थोड़ा सा हम लोग फील करेंगे कि हो क्या रहा है, कंपोनेंट क्या टूट रहा है। लाइएगा, अब इसको थोड़ा सा समझना है, आराम से इसको समझना है कि ये हो क्या रहा होगा, ये समझना है। मान लीजिए ये सिस्टम है, एक क्यूबिकल है, कुछ देर के लिए मान लीजिए ये एक क्यूबिकल बॉडी है। क्या है एक? ये क्यूबिकल बॉडी है, ठीक है। ये मैं यहां पे एक एक्सिस डाल रहा हूं, ये एक एक्सिस है वाई, ठीक है, ये एक्सिस है एक्स, और ये एक्सिस जो है इसको हम लोगों ने बोला है जेड, ठीक है। ये, ये फिगर को मैं समझा रहा हूं फिजिकली कि ये एक्सिस यहां पे एक्स एक्सिस और ये वाई एक्सिस और ये क्या है जेड एक्सिस, जेड एक्सिस है, तीन एक्सिस हुआ। अब अगर मैं देखना चाह रहा हूं तो ये वाले को मैं पॉजिटिव मान लूं तो इसके पीछे वाले को मैं क्या मानूंगा, निगेटिव मानूंगा। अगर मैं इस डायरेक्शन में एक्स को पॉजिटिव मैं मान लिया तो इस डायरेक्शन में उसके अपोजिट डायरेक्शन में जाएगा उसको मैं निगेटिव मानूंगा। अब वाई एक्सिस अपर साइड को मैं पॉजिटिव मान रहा हूं, ऊपर की तरफ जो वाई जा रहा है उसको पॉजिटिव मान रहा हूं, तो इसके नीचे जो जाएगा उसको हम लोग क्या बोलेंगे, निगेटिव बोलेंगे। बड़े ध्यान से समझना। अब हुआ क्या है, ये वाले ब्लॉक हमारे पास इस तरीके से आ गए हैं। मैंने अभी शुरुआत में इसके बारे में मैं बात कर रहा हूं, यहां पे ये है वाई एक्सिस, ये है एक्स एक्सिस दिख रहा होगा, और ये सॉरी ये है जेड एक्सिस, ये है एक्स एक्सिस और ये क्या है वाई एक्सिस है, इस तरीके से। क्लियर? अब ध्यान से देखिएगा, अब एक्स एक्सिस में ये वाले जो प्लेन है ये क्या है, प्लेन है, सरफेस है। एक्स डायरेक्शन में पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन इधर और इधर की तरफ निगेटिव एक्स डायरेक्शन, इधर की तरफ पॉजिटिव जेड डायरेक्शन, इधर की तरफ निगेटिव जेड डायरेक्शन, इधर की तरफ पॉजिटिव वाई डायरेक्शन, उसके अपोजिट साइड में जाएंगे निगेटिव वाई डायरेक्शन। क्लियर है? अब यहां से हम लोग को यह समझना है कि ये चीजें, ये वाले जो सरफेस हैं ये क्या है, ये और ये और ये, ये क्या है, सरफेस एरिया है। क्या है, क्रॉस सेक्शन एरिया है। किस डायरेक्शन में, एक्स डायरेक्शन के परपेंडिकुलर एरिया है। ये वाले जो एरिया हुए ये कौन से हुए, वाई डायरेक्शन के परपेंडिकुलर एरिया हुए। ये वाले जो एरिया है ये क्या है, जेड डायरेक्शन के परपेंडिकुलर एरिया हुए। क्या हुए, ये जेड, ये जेड डायरेक्शन था, इसके परपेंडिकुलर एरिया को हम लोग बोल रहे हैं ये जेड, ये ठीक है। तो इसको हम लोग बोल रहे हैं प्लेन, इसको क्या बोल रहे हैं, प्लेन। और ये जो जेड डायरेक्शन है इसको हम लोग बोल रहे हैं डायरेक्शन। जो जेड एक्सिस है इसको हम लोग बोल रहे हैं डायरेक्शन, और ये वाले सरफेस को हम लोग क्या बोल रहे हैं? प्लेन। तो प्लेन को बड़े ध्यान से देखना आप डब्बा को, ये वाले पॉजिटिव, तो जस्ट इसके पीछे वाले डब्बा का जो सरफेस होगा ये निगेटिव जेड। अगर ये निगेटिव, ये पॉजिटिव एक्स एक्सिस का प्लेन है, एक्स का परपेंडिकुलर प्लेन, इस डायरेक्शन में अगर मैं बोलूं पॉजिटिव तो ये वाले डायरेक्शन को हम लोग क्या बोलेंगे? निगेटिव। अगर इसको मैं, इस प्लेन को मैं पॉजिटिव बोलता हूं तो इस प्लेन को मैं क्या बोलूंगा? निगेटिव। Am I right? अब बड़े ध्यान से देखना, इसी चीज को हमें समझाना है यहां पे कि क्या हो रहा है। बड़े अभी अभी इस पे मैं बहुत ज्यादा काम करूंगा, समझना कि क्या है। अब ये चीज अगर मैं देखूंगा, ये वाले सरफेस एरिया, ये वाले जो दिख रहा है आपको, ये वाले सरफेस एरिया पे कितने फोर्स लग रहे होंगे तो हम लोग को दिख जाएगा। मान लेता हूं मैं ये सरफेस एरिया ये वाला प्लेन पे कट कर रहा है। यहां पे एक नॉर्मल स्ट्रेस हम लोगों ने देखा है कि परपेंडिकुलर, इस एक्सिस के परपेंडिकुलर, इस प्लेन के परपेंडिकुलर जो फोर्स लग रहे होंगे उसको हम लोग नॉर्मल बोलेंगे। तो इसके ऊपर एक्सिस आ रहा है, एक्सिस के ऊपर ही लोड मैंने लगाया है, that is normal stresses, normal load, normal divided by area, normal stresses, stress और लोड एरिया से हम लोग डिवाइड कर देंगे। इतना हम लोग समझदार हो चुके हैं। और क्या होगा, एक फोर्स इधर लग सकता है, एक फोर्स इधर लग सकता है। क्या लग सकता है? एक फोर्स ऊपर की तरफ लग सकता है, प्लेन के क्या होगा, टेंजेंशियली या प्लेन के पैरेलली अगर कोई फोर्स लगता है, या तो ऐसे लगे या तो ऐसे लगे, या तो ऐसे लगे या तो ऐसे लगे। समझिएगा, प्लेन के पैरेलल अगर कोई फोर्स लगाए तो या तो ऐसे लगेगा या तो ऐसे लगेगा नीचे की तरफ, या तो ऐसे लगेगा या तो ऐसे लगेगा। मतलब टेंजेंशियली या मैं पैरेलली अगर मैं बोलूं तो पैरेलली जो फोर्स लगते हैं शियर स्ट्रेस जनरेट करता है, और ऐसे ही स्ट्रेस को हम लोग बोलते हैं शियर स्ट्रेस। अब देखो ये प्लेन पे जो फोर्स लग रहा है, नॉर्मल स्ट्रेस में हमें कुछ ज्यादा नहीं चाहिए, हमें सिंपल सिंपल ये चाहिए कि वो एक्स डायरेक्शन के नॉर्मल है कि वाई डायरेक्शन के नॉर्मल है या जेड डायरेक्शन के नॉर्मल है, हमें ये पता करना होगा। तो नॉर्मल में मुझे बहुत ज्यादा टेंशन नहीं है, लेकिन शियर में क्या है कि ये वाला प्लेन के ऊपर लग रहा है कि निगेटिव के ऊपर लग रहा है, यहां लग रहा है या यहां लग रहा है, यहां लग रहा है कि यहां लग रहा है, यहां लग रहा है तो किस डायरेक्शन में लग रहा है, यहां लग रहा है तो इधर तो नहीं लग रहा है, इस प्लेन पे लग रहा है तो इस डायरेक्शन में, तो जेड डायरेक्शन में नहीं लग रहा है या जेड निगेटिव डायरेक्शन में लग रहा है।
हमें जो नॉर्मल स्ट्रेस डिसाइड करना होगा वहां पे हमें भी जरूरत पड़ेगा, लेकिन अगर मैं एक भी डायरेक्शन बता दूं कि नॉर्मली है तो मुझे पता है कि जो प्लेन के ऊपर लग रहा होगा उस प्लेन के परपेंडिकुलर स्ट्रेस लग रहा होगा या लोड लग रहा होगा, उसको हम लोग नॉर्मल स्ट्रेस बोल दिए। सीयर लग रहा है तो प्लेन के पैरेलल लग रहा होगा, टेंजेंशियली लग रहा होगा, वहां से सीयर। तो अब सीयर में क्या है, इसीलिए यहीं से साइन कन्वेंशन भी समझ में आएगा कि सीयर का रिप्रेजेंटेशन क्या है वो भी समझ में आएगा। हम लोग इसको बहुत डिटेल से देखने वाले हैं आराम से। तो ये चीज समझ में आया कि इस कोने पे हम लोग वाई एक्सिस अपर, ये वाला देखो, ये वाला एक्सिस देखो, यहां पे ये देखो वाई एक्सिस, ये वाला वाई एक्सिस है, इस तरीके से देखो ये वाई एक्सिस और ये जेड एक्सिस और ये क्या है एक्स एक्सिस। इस तरीके का हम लोग के पास सिस्टम आ चुका है। ठीक है, अब ध्यान से देखना, इसका मतलब ये वाला अगर मैं बात करूं तो ये वाला जो है क्या है डायरेक्शन, और ये क्या है प्लेन। ये वाला क्या है प्लेन, ये क्या है प्लेन है, और ये क्या है, इस चीज को क्या रिप्रेजेंट कर रहा है डायरेक्शन। ठीक है, अब जो नॉर्मल होगा उसको रिप्रेजेंटेशन हम लोग क्या करते हैं, सिग्मा से रिप्रेजेंट करते हैं, यही करते हैं ना, सिग्मा से हम लोग रिप्रेजेंटेशन करते हैं, that is the normal stress. Tau से रिप्रेजेंट करते हैं, that is shear stress, that is shear stress. अब देखो सिग्मा को भी रिप्रेजेंट करने के लिए मुझे दो चीज चाहिए कि ए एक्स डायरेक्ट एक्स प्लेन में है और एक्स में है। अब देखना ध्यान से, यहां पे थोड़ा सा हम लोग को समझ में आना चाहिए कि मैं क्या बात करना चाह रहा हूं। अगर ये सिग्मा एक्स है और एक्स है तो जो फर्स्ट वाला होगा ये प्लेन को रिप्रेजेंट कर रहा होगा और ये वाला डायरेक्शन को रिप्रेजेंट कर रहा होगा। सिग्मा है तो नॉर्मल स्ट्रेसेस है, मतलब एरिया के परपेंडिकुलर वाले लोड के बारे में बात कर रहे हैं, तो परपेंडिकुलर है एरिया के सरफेस के परपेंडिकुलर है। इसका मतलब अगर मैं देखूं ध्यान से, अब इसको थोड़ा सा मैं इसको और चेंज करता हूं, ध्यान से देखना। अगर मैं कोई फोर्स यहां पे एक्सिस के ऊपर इस तरीके से लगा देता हूं और इसको बोलता हूं, इसको इसका नाम क्या होगा ये समझना। डायरेक्शन कौन सा है एक्स, तो डायरेक्शन क्या है एक्स, प्लेन कौन सा है एक्स, तो एक्स। तो मैंने पहला क्या बोला प्लेन, और दूसरा क्या है डायरेक्शन। अगर मैं इसको मैं रिप्रेजेंट करता हूं प्लेन, तो ये वाले अगर सरफेस पे आते हैं दैट इज सिग्मा, ये वाला सरफेस पे मैं रिप्रेजेंट कर रहा हूं, ये प्लेन कौन सा है, प्लेन कौन सा है वाई, ऊपर में क्या है वाई, तो वाई प्लेन।
डायरेक्शन कौन सा है? वाई है। यहां पे अगर मैं देखना चाहूंगा, यहां पे सेंटर से इस तरीके से, तो यहां पे क्या आएगा? कौन सा प्लेन है? जेड। डायरेक्शन कौन सा है? Z. This is the normal stresses, this is the normal stresses. Clear है? अब मैंने कट किया तो इस प्लेन के ऊपर, इस प्लेन के ऊपर बड़े ध्यान से देखना, इस प्लेन के ऊपर हमें दो टेंजेंशियल फोर्सेस लग सकते हैं। कैसे लगेंगे अभी आपको समझ में आएगा कि कैसे लग रहे होंगे, क्या लग रहे होंगे। बड़े ध्यान से देखना, बड़ा आराम से समझना है। एक फोर्स या तो ऐसा लग सकता है, ध्यान से देखना ये, और एक फोर्स लग सकते हैं ऐसे। क्या लग सकते हैं? ऐसे। अब देखो ये प्लेन के नॉर्मल है तो नॉर्मल स्ट्रेसेस, ये प्लेन के पैरेलल है तो शियर, ये तो बात तय है कि शियर हो रहा होगा, टाउ आ रहा होगा, ठीक है, टाउ आ रहा होगा। क्लियर है? अभी हम लोग बात करेंगे कि टाउ आ रहा होगा। अभी मैंने बोला कि अगर मैं टाउ को रिप्रेजेंट करता हूं, ध्यान से देखना, टाउ को रिप्रेजेंट करता हूं, मैं अभी बस शुरुआत नहीं किया हूं मैं कॉन्सेप्ट, टाउ को रिप्रेजेंट करता हूं तो पहला मैंने क्या बोला, फर्स्ट क्या रिप्रेजेंट कर रहा होगा, प्लेन को रिप्रेजेंट कर रहा होगा, और दूसरा क्या कर रहा होगा, डायरेक्शन को रिप्रेजेंट कर रहा होगा। तो टाउ एक्स वाई, ये वाला फोर्स जो लग रहा है, इस पॉइंट से अगर मैं देखता हूं तो ये एक्स डायरेक्शन में है, तो यहां पे तो एक्स प्लेन पे है और ये भी एक्स प्लेन पे है। क्या है? एक्स प्लेन के ऊपर है, तो टाउ एक्स डायरेक्शन में लग रहा है, एक्स प्लेन के ऊपर लग रहा है, एक्स प्लेन पे लग रहा है। डायरेक्शन इसका क्या है? वाई। वाई क्या है? ऊपर की तरफ क्या है? वाई, तो वाई डायरेक्शन में लग रहा है। ये वाले शियर कहां लग रहे हैं? जेड डायरेक्शन में लग रहे हैं। तो इसका नाम क्या हो जाएगा? टाउ एक्स जेड, और इसका नाम क्या होगा? टाउ एक्स वाई। और ये इस प्लेन के ऊपर, इसका मतलब क्या है, ये वाला जो एरिया है, इस एरिया को हम लोग क्या बोलेंगे? मान लीजिए इसका मैं एरिया को बोलता हूं डी ए एक्स मैं बोलता हूं, छोटा सा एरिया है ये वाला, क्या है ये वाला एरिया? छोटा सा एरिया है, और एक्स के परपेंडिकुलर एरिया को हम लोग डी ए एक्स बोल रहे हैं। इसका मतलब क्या है? एरिया है perpendicular to, to X axis. क्या है? डी ए एक्स क्या है? Perpendicular to X axis. Clear है मेरे दोस्त? अब दूसरा क्या है, यहां पे अगर मैं देखूं नॉर्मल स्ट्रेस लग चुके हैं। अब मैं देखना चाहूंगा इस पॉइंट के ऊपर, अगर मैं देखना चाहूंगा तो यहां पे फिर से दो फोर्सेस लग रहे होंगे। ध्यान से देखिएगा, दो फोर्सेस लग रहे हैं। क्या लग रहे हैं? एक ये और एक फोर्सेस इधर की तरफ, और एक फोर्सेस यहां से इस डायरेक्शन में भी लग सकते हैं। इधर कर लूं या इधर कर लूं, बात एक ही है। हम लोग दोनों तरीके से प्रूफ करेंगे कि कोई दिक्कत नहीं है। ये ये वाला इधर हो सकता था, ये वाला इधर हो सकता था, कैसे भी हो सकता था, ये इधर और ये इधर हो सकता है। हम लोग देखेंगे इसको बड़े ध्यान से, तसल्ली से भी समझो कि हम लोग फोर्स लगा कैसे रहा। अब ये क्या है, प्लेन के पैरेलल है, इसका मतलब ये क्या है, इसका नाम क्या देंगे, टाउ, और इसका नाम क्या देंगे, टाउ। प्लेन के पैरेलल है तो हम लोग क्या बोलते हैं उसको, सीयर। सीयर का रिप्रेजेंटेशन टाउ। ये प्लेन कौन सा है, देखो यहां से अगर देखोगे तो ये क्या है, वाई डायरेक्शन में है, तो वाई डायरेक्शन में है, सॉरी वाई प्लेन में। प्लेन क्या है, वाई प्लेन पे है, वाई एक्सिस के ऊपर है, तो ये प्लेन को हम लोग क्या बोल रहे हैं, वाई प्लेन। डायरेक्शन क्या है, देखो इधर की तरफ जा रहे थे तो क्या डायरेक्शन था, एक्स डायरेक्शन है। यहां पे देखो प्लेन कौन सा है, वाई, डायरेक्शन कौन सा है, देखो जेड के तरफ डायरेक्शन है, क्या है, जेड के तरफ। This is the condition. अब इस एरिया को मैं नाम दे रहा हूं डी ए वाई लिख रहा हूं, डी ए वाई। वाई का मतलब क्या हुआ, perpendicular to Y axis, perpendicular to Y axis. नहीं दिख रहा है क्या रेड वाला, कोई बात नहीं, थोड़ा चल जाएगा। D A Y is equals to क्या है, perpendicular to Y axis. Y axis के परपेंडिकुलर वाला एरिया को, स्मॉल एरिया को हम लोग क्या बोल रहे हैं ये। अब तीसरा क्या है, जेड एक्सिस पे, जेड प्लेन पे हम लोग आते हैं। यहां से एक पर, ये पैरेलल हो गया, ये नॉर्मल डायरेक्शन में है तो सिग्मा जेड जेड। अब यहां से दो तरीके का फोर्स और लग सकता है, ये, ये ठीक है, ये क्या है, पैरेलल, पैरेलल का मतलब टाउ, पैरेलल का मतलब टाउ। ये देखो प्लेन कौन सा है, जेड, प्लेन कौन सा है, जेड, डायरेक्शन कौन सा है, एक्स, और डायरेक्शन कौन सा है यहां, वाई, वाई। बात समझ में आया गुरु? अब ये चीज हम लोग अगर देखते हैं, इस वाले एरिया को हम लोग बोलते हैं, ध्यान से देखना, ये छोटा वाला एरिया जो होगा डी ए जेड होगा। क्या है, D A Z. D A Z का मतलब क्या है, perpendicular to Z axis, perpendicular to Z axis. छोटा वाला एरिया मतलब इस पॉइंट को मैं थ्री डायमेंशनली देख रहा हूं, ट्राई एक्सियल स्ट्रेसेस लगा करके देख रहा हूं कि क्या हो रहा होगा। अब बड़े ध्यान से देखना कि मैं क्या लिख रहा हूं। अब ये नॉर्मल स्ट्रेसेस और शियर स्ट्रेसेस हम लोगों को समझ में आ गया है कि क्या है। बड़ा आराम से, जल्दीबाजी इसमें हम लोग बिल्कुल नहीं करेंगे और बहुत तसल्ली से हम लोग इसको देखेंगे कि क्या है। इस चीज को समझना बहुत जरूरी है।
कुछ भी नहीं है, बस सिंपल सा एक कंसंट्रेशन देना है कि पॉजिटिव एक्सिस में आ रहा है तो पॉजिटिव प्लेन है, निगेटिव एक्सिस में जा रहा है तो निगेटिव प्लेन है, कहानी खत्म। अब मैं देखना यहां पे स्ट्रेस है, सिग्मा क्या है? स्ट्रेस, टाउ क्या है? स्ट्रेस, एरिया हमें पता है। मैं जानना चाह रहा हूं कि ये लोड कितना ले रहा है, ये कितना फोर्स ले रहा है, ये कितना फोर्स, ये फोर्स, ये फोर्स, ये फोर्स मैं निकालना चाह रहा हूं। सबसे पहले मैं ये प्लेन को लेता हूं, अब मैं इसको एक एक करके दिखाऊंगा। मान लीजिए ये प्लेन ले रहा हूं ऐसा, ये प्लेन ले रहा हूं ऐसा, ऐसा प्लेन पे ये वाला जो परपेंडिकुलर फोर्स लग रहा होगा इसको मैं डी एफ एक्स लिख रहा हूं। क्या लिख रहा हूं? डी एफ एक्स। ये वाले पे मैं फोर्स लिख रहा हूं और यहां पे फोर्स लिख रहा हूं, ये वाले पैरेलल पे, इसको पैरेलली फोर्स अगर मैं लिखूं, पैरेलली फोर्स लिखूं यहां पे, तो ये क्या होगा? डी एफ वाई, और ये क्या होगा? छोटा सा डी एफ जेड। ठीक है, इस प्लेन को देखो, इस प्लेन को देखो, इस प्लेन को मैं, मैं फोर्स निकालना चाह रहा हूं, इस डायरेक्शन में क्या है, इस डायरेक्शन में क्या है। बड़े ध्यान से देखिएगा, D F X, X direction में D F Y, D F Z, कहां पे? एक्स प्लेन में। ये एरिया किसका है? एक्स प्लेन का एरिया है। एक्स प्लेन का एरिया में कितना फोर्स लग रहा है, कौन कौन सा फोर्स लग रहा है, इसको मैं जानने की कोशिश कर रहा हूं। अब बड़े ध्यान से देखना, F X, F X, D F X, area के क्या है? परपेंडिकुलर, इसका मतलब नॉर्मल स्ट्रेस। नॉर्मल स्ट्रेस में कितना लग रहे हैं देखिएगा, sigma X X into area इसका कितना है, इसका एरिया देखो क्या है, D A X, D A X small area. F Y, Y क्या है, ये क्या है, लोड कैसा है, पैरेलल, पैरेलल का मतलब टाउ। डी एफ वाई लोड कैसा लग रहा है, टाउ एक्स वाई इनटू क्या है, कैसा डायरेक्शन है, डी ए एक्स, एरिया कौन सा है, इसी एरिया के ऊपर लग रहा है। यहां से देखिए टाउ, ये क्या है, D F Z, Z direction में क्या है, tau X Z into D A X.
ये क्या लगे, कितना फोर्स एराइज हो रहा है ये मैं जानना चाह रहा हूं। तो स्ट्रेस कौन कौन सा लगा, एक्स प्लेन पे मैं देखा तो टाउ एक्स जेड इंटू इसका area, tau x Y into इसका area, sigma x x into इसका एरिया, वही हमने लिखा। अब मैं वाई प्लेन के ऊपर आता हूं, ध्यान से देखना, वाई प्लेन के ऊपर आता हूं, क्या है वाई प्लेन। वाई प्लेन कैसा दिख रहा है, ये देखो, ऐसा दिख रहा है क्या, ऐसा दिख रहा है वाई प्लेन। अब इसके ऊपर एक फोर्स लग रहा है ये डी एफ वाई, इधर एक फोर्स लग रहा है डी एफ एक्स, और इधर फोर्स लग रहा है क्या डी एफ जेड, और इसका एरिया क्या है D A Y, small area in Y plane के परपेंडिकुलर है, वाई प्लेन में है या वाई एक्सिस के परपेंडिकुलर है, दोनों एक ही चीज है। अब मैं यहां से देखिएगा डी एफ एक्स लिखना चाहूं, डी एफ वाई लिखना चाहूं, देखिएगा कट नहीं रहा है ना, स्क्रॉलिंग हटा दीजिए। डी एफ एक्स और डी एफ वाई और डी एफ जेड को मैं कैसे लिखूंगा, देखो इस डायरेक्शन में फोर्स कैसा है, सीयर, परपेंडिकुलर तो ये वाला है, ये क्या है पैरेलल, पैरेलल सीयर। यहां पे एफ वाई क्या है, परपेंडिकुलर है, प्लेन के क्या है परपेंडिकुलर है, परपेंडिकुलर है तो नॉर्मल। एफ जेड क्या है सीयर, तो सीयर। अब नाम इसका क्या होगा, अब मैं ऐसे ही लिखना चाहता हूं, देखना ये सीयर है, प्लेन कौन सा है, ऊपर वाला मैं दिख रहा हूं, ऊपर वाला, तो ये कैसा प्लेन है, वाई प्लेन है। और डायरेक्शन कौन सा है, इधर जाते हैं तुम लोग एक्स डायरेक्शन में, इनटू एरिया क्या है डी ए वाई है। नाम मैं दे रहा हूं वाई का, वाई एक्सिस के परपेंडिकुलर एरिया को हम लोग डी ए वाई दे रहे हैं। सिग्मा क्या है यहां पे, प्लेन कौन सा है वाई, डायरेक्शन कौन सा है Y into D A Y. यहां पे सीयर देखो, यहां पे प्लेन कौन सा है वाई, डायरेक्शन कौन सा है Z into D A Y, A force. Clear है या नहीं? अब तीसरा मैं देखना चाह रहा हूं, ये वाला जेड प्लेन को मैं देखना चाह रहा हूं। अब जेड प्लेन मुझे कैसा दिख रहा होगा, मैं यहां से देखना चाह रहा हूं, यहां से ध्यान से देखिएगा, ये प्लेन, ये प्लेन कैसा दिख रहा है, ऐसा दिख रहा होगा आपको, ऐसा दिख रहा है। अब इसके ऊपर फोर्स कैसा लग रहा होगा, जेड डायरेक्शन में, तो डी एफ जेड। यहां पे फोर्स कैसा लग रहा होगा, ये डी एफ एक्स, और ये फोर्स कैसा लग रहा होगा, डी एफ वाई।
अब फोर्स में एफ का मतलब क्या? फोर्स, फोर्स, और इसका एरिया क्या है? डी ए जेड का मतलब लिख चुका हूं मैं, क्या है? परपेंडिकुलर टू जेड एक्सिस। क्या है? डी ए जेड क्या है? स्मॉल एरिया है और परपेंडिकुलर टू जेड एक्सिस है। अब मुझे क्या लिखना है? D F X, D F Y और D F Z is equal to क्या होगा? ये फोर्स है, force is equal to stress into area. D F X इस इस लो एरिया का ये क्या है? पैरेलल, ये क्या है? नॉर्मल। तो डी एफ जेड जो है ये तो नॉर्मल होगा, एक नॉर्मल और दो क्या होता है? सीयर। ये भी क्या है? पैरेलल, ये भी क्या है? पैरेलल। इसका मतलब सीयर, इसका मतलब सीयर। और stress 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 into area D A Z, D A Z into D A Z. Area छोटा सा है बट जेड डायरेक्शन का है, इसलिए मैं इसको नोटेट कर रहा हूं। अब मुझे सीयर का रिप्रेजेंटेशन लिखना है। ये क्या है? डायरेक्शन क्या है? प्लेन कौन सा है? जेड। डायरेक्शन कौन सा है? जेड, सिग्मा जेड जेड। इसके बारे में मैं देखता हूं, D F X, F X X direction में है, कैसा है? डायरेक्शन एक्स, और प्लेन कौन सा है? जेड प्लेन, डायरेक्शन एक्स। ये वाला प्लेन, ये वाला प्लेन कौन सा है? जेड, डायरेक्शन कौन सा है? वाई, वाई। ये क्या है? वाई। क्लियर है मेरे दोस्त? अब हुआ क्या है, अब देखो इस तरीके से आपको क्लियर हो जाएगा कि इसके ऊपर कितना स्ट्रेस लग रहा था और इस एलिमेंट के ऊपर कितना फोर्स लग रहा है सारा, ये हमने देख लिया। इसके ऊपर कितना स्ट्रेस लग रहा है ये हमने देख लिया, इसके ऊपर कितना फोर्स लग रहा है वो भी देख लिया एरिया से मल्टीप्लाई करके। इसके ऊपर हमने देखा, इसके ऊपर। अब अगर इसके पीछे चला जाता है या इसके अपोजिट डायरेक्शन में जाता है या इसके अपोजिट डायरेक्शन में जाता है तो सारा के सारा क्या हो जाएगा? निगेटिव हो जाएगा, जो कि मैं साइन कन्वेंशन में आपको दिखाऊंगा कि क्या हो रहा है। अब हुआ क्या है, ये वाला जो कर्व बना है, ये वाला जो सिस्टम बना है, सॉरी कर्व नहीं, ये जो सिस्टम बना है, ये सिस्टम बना क्या है, इसका मतलब क्या है कि तीनों एक्सिस के ऊपर, तीनों प्लेन के ऊपर एक नॉर्मल स्ट्रेस जनरेट हो रहा है और हर एक प्लेन के ऊपर दो शियर स्ट्रेस जनरेट हो रहे हैं। क्या हो रहे हैं? दो शियर स्ट्रेस जनरेट हो रहे हैं। इसका मतलब अगर मैं देखूं कि टोटल एक्स प्लेन में कितने स्ट्रेस हैं, ये तीन, वाई प्लेन में कितने स्ट्रेस हैं, ये तीन, और जेड प्लेन में कितने स्ट्रेस हैं? ये तीन। एक्स प्लेन में कितने स्ट्रेस हैं? ये तीन। क्लियर? यहां तक क्लियर है कि क्या हुआ? हमने उठाया, ट्राई एक्सियल लोडिंग लगाया, कहानी हमने सोल्व कर दिया। और हम लोग स्ट्रेस इज इक्वल्स टू जानते ही हैं कि क्या होता है, फोर्स इज इक्वल्स टू हम जानते हैं कि क्या होता है कि स्ट्रेस इनटू एरिया होता है, चाहे छोटे वाला एरिया हो चाहे बड़े वाला एरिया हो, एरिया है तो D A X, X D A X का मतलब डी ए ए का मतलब डी ए का मतलब छोटा वाला एरिया और एक्स एक्सिस के परपेंडिकुलर एरिया, डी ए वाई का मतलब वाई एक्सिस के परपेंडिकुलर एरिया, डी ए जेड का मतलब जेड एक्सिस के परपेंडिकुलर एरिया। जैसे लाइएगा ध्यान से, अब देखिएगा, ठीक है, ये वाला, ठीक है, ये देखिएगा, ठीक है, ये वाला, इसका मतलब ये क्या है, जेड, ये एक्सिस ऐसे फोर्स लग रहे हैं, नॉर्मली फोर्स लग रहे हैं, देखो ये प्लेन और इसके परपेंडिकुलर पे ऐसा लोड लग रहा है, this is the sigma Z, sigma Z Z. इधर की तरफ ऐसे फोर्स लग रहे हैं, this is the Y direction में, वाई प्लेन, प्लेन एक्सिस क्या है वाई, और इसके परपेंडिकुलर एरिया को क्या बोल रहे हैं, डी ए वाई। अब इसके पर, इसके परपेंडिकुलर लग रहे हैं, ये क्या है, सिग्मा वाई वाई। इधर की तरफ परपेंडिकुलर लग रहे हैं normal stress, that is sigma X X. मतलब तीन इस तरीके से, एक लोड, दूसरे लोड और तीसरे लोड, इस तरीके से हम लोग के पास ये। जब शियर स्ट्रेस लग रहा था तो ऐसे लग सकता है, ऐसे लग सकता है, या ऐसे लग सकता है, या अंदर की तरफ लग सकता है, या ऐसे लग सकता है, या ऐसे लग सकता है। यहां पे ऐसे लग सकता है या शियर स्ट्रेस ऐसे लग सकता है, यहां पे शियर स्ट्रेस ऐसे लग सकता है या शियर स्ट्रेस अंदर की तरफ लग सकता है, यहां पे शियर स्ट्रेस ऐसे लग सकता है या शियर स्ट्रेस ऐसे लग सकता है, यहां पे शियर स्ट्रेस ऐसे लग सकता है या शियर स्ट्रेस ऐसे लग सकता है। अब मैं देखूंगा बाद में कि दो डायरेक्शन में हमारे पास अपॉर्चुनिटी हर एक डायरेक्शन में। अगर मैं वाई एक्सिस में जा रहा हूं तो पॉजिटिव वाई में जा सकता हूं और निगेटिव वाई में जा सकता हूं। अगर मैं यहां पे एक्स डायरेक्शन में जा रहा हूं तो एक्स पॉजिटिव में जा रहा हूं, एक्स निगेटिव में जा रहा हूं, तो क्या अंतर आएगा ये भी मैं देखूंगा। यहां पे एक्स डायरेक्शन में देख रहा हूं, यहां पे एक्स प्लेन पे देख रहा हूं तो वाई डायरेक्शन में जा सकता हूं पॉजिटिव और वाई डायरेक्शन में निगेटिव, जेड डायरेक्शन में पॉजिटिव जा सकता हूं, जेड डायरेक्शन में निगेटिव जा सकता हूं। तो ये तीन एक प्लेन के, अब इसकी इस प्लेन ये क्या है जेड प्लेन, ये क्या है जेड एक्सिस के परपेंडिकुलर एरिया D A Y D A Z, ये क्या है वाई एक्सिस के परपेंडिकुलर एरिया डी ए वाई, इस एक्सिस के क्या है डी ए एक्स। क्लियर है, क्लियर है ना। अब ये, अब इसको मैं थोड़ा सा और देखता हूं कि क्या लग रहा है। अब मैं थोड़ा सा इसमें अगर मैं बात करूं तो कुल मिलाकर के एक दो तीन, one two three, one two three, nine stress लगना स्टार्ट हुए। और ये लगे कैसे होंगे इसको मैं थोड़ा सा और ब्रेक करता हूं कि क्या लग रहे होंगे। पहले एक क्यूबिक ब्लॉक रहे होंगे और इसके ऊपर सिर्फ और सिर्फ नॉर्मल स्ट्रेस लग रहे होंगे इस तरीके से, सिग्मा वाई वाई, यहां से सिग्मा एक्स एक्स और यहां से सिग्मा जेड जेड, मतलब प्लेन के परपेंडिकुलर दैट इज नॉर्मल। दूसरा क्या लगा होगा, सीयर के बारे में मैं बात कर रहा हूं, एक इस तरीके से देखो यहां पे परपेंडिकुलर नॉर्मल लगा, अब सीयर क्या लग रहा होगा, ये नहीं ढंग से बना क्या, चलिए मैं ठीक से बनाता हूं फिगर, ठीक है, ये है। अब यहां पे एक्स प्लेन पे, एक्स प्लेन पे, पॉजिटिव एक्स प्लेन पे क्या है, यहां पे एक डायरेक्शन में इस तरीके का फोर्स लग रहा है, एक इस तरीके से फोर्स लग रहा है, यहां पे इस तरीके से फोर्स लग रहा है, यहां पे इस तरीके से फोर्स लग रहा है, ठीक है, यहां पे इस तरीके से फोर्स लग रहा है, यहां पे इस तरीके से फोर्स लग रहा है। अगर मैं देखो, अगर मैं देखो कि न्यूमेरिकली मैं इसको या नोमेनक्लेचर में करना चाहूं तो मैं फिर से करता हूं, क्योंकि नोमेनक्लेचर में ही आप लोगों को दिक्कत होता है। देखो यहां से पॉइंट लो तो इस डायरेक्शन में एक्स, तो ये प्लेन कौन सा है, एक्स प्लेन, प्लेन कौन सा है, एक्स, तो ये लग रहा है, इसका मतलब टाउ है, टाउ है। एक्स प्लेन पे पहले प्लेन लिखते हैं, प्लेन लिख दिए। ये डायरेक्शन क्या है, वाई, ऊपर की तरफ जा रहा है तो वाई, तो वाई। ये क्या आ रहा है, जेड की तरफ आ रहा है तो जेड। ये वाला देखो वाई प्लेन पे है तो टाउ वाई, ये क्या है, टाउ वाई प्लेन। ये वाला डायरेक्शन कौन सा है, जेड जेड। ये वाला कौन सा है, एक्स, डायरेक्शन कौन सा है, एक्स, प्लेन वाई, लेकिन डायरेक्शन कौन सा है, एक्स। यहां पे देखो ये प्लेन कौन सा है, जेड, तो टाउ जेड, डायरेक्शन कौन सा है, एक्स। ये प्लेन कौन सा है, जेड, डायरेक्शन कौन सा है, वाई। इस तरीके से अगर मैं इन दोनों को जोड़ दूं तो ये बन जाएगा। मैं फिर से जोड़ता हूं, इन दोनों को मैं ऐड कर दूं तो क्या मेरे पास ऐसा डायग्राम नहीं बनेगा क्या?
थोड़ा सा थ्री डायमेंशनली आ जाता है इसलिए थोड़ा सा बच्चों को दिक्कत होता है, लेकिन डैम श्योर कि अब आप लोग को दिक्कत नहीं हो रहा होगा। ठीक है, एक ही दिखाओ, हम लोग बाद में देखेंगे कि क्यों ऐसा कर रहे हैं। ठीक है, या पूरा दिखा दो, कोई दिक्कत की बात इसमें डायरेक्शन दिखा रहे हैं, हम लोग बाद में बात करेंगे, कंप्लीमेंट्री के बारे में हम लोग बाद में बात करेंगे कि क्या है। अब यहाँ पे फोर्स कैसा है, अब मैं वहां से लिख लेता हूं, tau x direction, x plane y direction, tau x plane z direction, tau, uh, y plane x direction, tau y plane z direction, tau z plane y direction, tau z plane x direction. ये है हमारे पास डायरेक्शन। क्लियर है, समझ में आया? तो कहानी हम लोगों को यह समझना है, अभी भी बहुत सारा चीज अभी भी हम लोगों को सीखना बाकी है इसमें कि कैसे हम लोगों ने क्या-क्या करना स्टार्ट किया है। अब बड़े ध्यान से देखना, अब बड़े ध्यान से देखना, इस तरीके का हम लोग के पास सिस्टम बन गया है। अब हम लोग को करना क्या है ये समझना है। इसका मतलब क्या है कि अभी अगर मैं देखूं, अभी अगर मैं देखूं तो मुझे यह कहने में कोई दिक्कत नहीं है कि अभी देखने से, आंख से देखने से मुझे यह लग रहा है कि जो पहले मैं एक फिगर बनाया था, क्यू पॉइंट जो बताया था, कि उसमें अगर उसका एनालिसिस करना होगा तो मुझे 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3, 9 स्ट्रेसेस की जरूरत पड़ेगी। मुझे अभी देखने में लग रहा है कि एक पॉइंट के ऊपर 9 टाइप के स्ट्रेसेस लग रहे होंगे। अभी अभी देखने में ऐसा मुझे फील हो रहा है। लेकिन अब मुझे क्या करना है, ये जो ब्लॉक है या ये जो पॉइंट है, मुझे क्या, अभी मैं सबसे पहले शुरुआत में मैंने क्या बताया कि सोम में थ्री एस के ऊपर काम करता है, strength, stability and stiffness, that is called as three S. ये मेरा, मैं ऐसी बोल रहा हूं, ये कहीं पे कंसेप्चुअल नहीं है। थ्री एस हमें ध्यान देना, स्ट्रेंथ अच्छा हो, स्टिफनेस ज्यादा हो और स्टेबल हो। जो हम लोगों ने फर्स्ट लेक्चर में देखा था इक्विलिब्रियम कंडीशन, जब ये थ्री डायमेंशनली बात हम लोग कर रहे हैं तो कितने इक्वेशंस होने चाहिए? छह इक्वेशंस होने चाहिए equilibrium equation. Summation of F x is equal to zero, summation of F y is equal to zero, summation of F z is equal to zero, summation of M x is equal to zero, summation of F y M y is equal to zero, summation of M z is equal to zero. Three dimensionally में इक्विलिब्रियम इक्वेशंस होने चाहिए छह। इसका मतलब यहां पे अगर मैं इसको और कैटेगराइज करूं तो मुझे यह समझना है कि जो भी फोर्स लग रहा है उस फोर्स का नेट इफेक्ट क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए, तभी बॉडी स्टेबल रह पाएगा, नहीं तो बॉडी मोशन में आएगा, अनस्टेबल होगा, जो कि हमें चाहिए ही नहीं। हमें सोम में तो स्टेबल स्ट्रक्चर चाहिए। अब दूसरा, मोमेंट नहीं होना चाहिए। नेट मोमेंट क्या होना चाहिए? जीरो होना चाहिए। मोमेंट हो गया है, इसका मतलब बॉडी क्या हुआ? अनस्टेबल हो गया है। हम लोग अनस्टेबिलिटी के लिए एनालिसिस नहीं कर पाते, अनस्टेबिलिटी के लिए हम लोग को बिल्कुल चाहिए ही नहीं सोम में। तो स्टेबिलिटी, इसका मतलब यहां से हम लोग दो चीज को इसको प्रूफ कर दें कि ये summation of F x, summation of F y, summation of z, F z सारे के सारे जीरो हैं, तो ये तो हो गया फोर्स का इक्विलिब्रियम कंडीशन। क्या हो गया? फोर्स का इक्विलिब्रियम कंडीशन हो गया। और जब हम लोग net M x, summation of M x zero कर दें, summation of M y zero कर दें, summation of M z zero कर दें, तो हम लोग इस बॉडी को हम लोग ये भी बता पाएंगे कि ये नेट मोमेंट भी इस बॉडी के ऊपर या इस पॉइंट के ऊपर क्या है, जीरो है। इसीलिए हम लोग को अब इक्विलिब्रियम कंडीशन के ऊपर जाना पड़ेगा और इसका चेक करना पड़ेगा कि कर क्या रहा है। अब किसी किसी को ऐसा लग रहा होगा, एक हाइपोथेटिकल सिचुएशन, मैं इसको इरेज करता हूं, ठीक है। अब मैं थोड़ा सा हाइपोथेटिकल सिचुएशन पे बात करता हूं कि आपने, कोई बच्चा को यह लग सकता है कि आपने ऐसा क्यों किया कि आप इसको ऊपर लाए तो इसको ऊपर की तरफ, इसको इस डायरेक्शन की तरफ क्यों नहीं लाए, ये एक क्वेश्चंस हो सकते हैं, ठीक है। अभी मैं थोड़ा सा और समझाता हूं इसको, फिर हम लोग और बात करेंगे। अब मैं पूरे को एक बार मैं इरेज करता हूं, आई होप कि आपको समझ में आया होगा अच्छे तरीके से कि क्या है। देखो ये है कुछ नहीं, लेकिन लोग इसमें कलाबाजी दिखाते हैं, बच्चे को कंफ्यूज करते हैं। बड़ा सिंपल सा टर्म है, इसमें कलाबाजी के चक्कर में पड़ना ही नहीं है। जितना सिंपलेस्ट मैनर हो सकता है उतना सिंपलेस्ट फॉर्म में मैं इसको दिखा रहा हूं और आप आराम से इसको जस्टिफाई कर सकते हो कि क्या है। अब कोई भी बॉडी हमें क्या चाहिए, रिस्ट्रेंड में चाहिए होगा। क्या चाहिए हमें? रिस्ट्रेंड चाहिए।
रिस्ट्रेंड में हमें क्या करना होगा यह समझना कि अगर कोई बॉडी, या अभी बताऊं या नहीं बताऊं मुझे कंफ्यूजन हो रहा है, थोड़ा सा मैं बात करता हूं इस डायरेक्शन में। अगर कोई बॉडी इस डायरेक्शन में फोर्स लगा रहा था, दैट इज मान लीजिए टाउ एक्स वाई, और यहां पे कोई ये बॉडी ऐसे फोर्स लगा दे, और यहां पे कोई बॉडी ऐसे फोर्स लगा दे, यहां पे कोई बॉडी ऐसे फोर्स लगा दे, तो देखिए क्या ये बॉडी, क्या ये बॉडी रिस्ट्रेंड रहा क्या? क्या ये बॉडी में स्ट्रेस जनरेट होगा क्या? नहीं होगा। ये तो वही बात हो गया कि मैं इसको ऐसे पकड़ा और इसको पकड़ा और ऐसे करके घुमा दिया। अरे भैया जब मैंने फोर्स लगाया और ये पूरा रोल कर गया, रोटेट कर गया, तो क्या ये बॉडी मेरे फोर्स को रेसिस्ट किया क्या? नहीं किया। मैंने जो भी फोर्स लगाया, जो भी एनर्जी लगाया, वो सारे के सारे एनर्जी इसको रोटेशन में खत्म हो गया। इसने मेरे बॉडी को या इसने मेरे फोर्स को रेसिस्ट किया ही नहीं, तो रेसिस्टेंस फोर्स क्या हो गया? जीरो। तो जीरो डिवाइडेड बाई एरिया अगर मैं करता हूं तो जीरो ही तो आता है। इसका मतलब इस बॉडी में स्ट्रेस जनरेट ही नहीं होगा। ये ऐसे ऐसे गोल गोल, ये क्या होगा, इस तरीके से गोल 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 घूमता हुआ रहेगा, यहां पे स्ट्रेस जनरेट होगा ही नहीं होगा। इसीलिए अब देखना ध्यान से, इसीलिए हम लोग बात करते हैं, इसको मैं प्रूफ करूंगा, इसीलिए हम लोग बात करते हैं कि एडजेसेंट सरफेस पे इस तरीके का फोर्स होना चाहिए और यहां पे इस तरीके का फोर्स होना चाहिए, ताकि अगर ये बॉडी इसको इधर घुमाने की कोशिश करे तो ये इसको रोके, बोले भाई तू कहां जा रहा है, ये कहेगा मैं घूमना चाह रहा हूं ऐसे, तो ये कहेगा चल तू ऐसे। इसको प्रैक्टिकली समझने, ये वाला इसको, इस बॉडी को ऐसे घुमाने की कोशिश कर रहा है तो ये कहेगा ऐसे। ये दोनों एक दूसरे को देखना, बड़े ध्यान से देखना, इसलिए मैं सबसे शुरुआत में ही समझाया था कि कपल और मोमेंट में क्या डिफरेंस है। दो फोर्स पैरेलली लग रहे हैं, दोनों फोर्स का डायरेक्शन अलग-अलग है, दो फोर्स पैरेलली लग रहे हैं, दोनों का डायरेक्शन अलग-अलग है। तो ये दोनों फोर्स जो होंगे इस बॉडी को घुमाने की कोशिश करेंगे। तो जब ये फोर्स, ये कपल, ये दोनों कपल इस तरीके से घुमाएंगे कपलिंग के तरफ से, तो अगर ये बॉडी पे नेट मोमेंट जीरो चाहिए तो कहेगा कि ये वाला मैं तुम्हारा अपोज करता हूं। ये वही बात हो गया कि मेरे को कोई फोर्स लगा करके ऐसे बेंड करना चाह रहा है तो मैं इधर से भी एक फोर्स इधर लगाऊंगा, सेम फोर्स का लगाऊंगा, दोनों ऐसे लगता रहेगा, नेट मोमेंट क्या हो गया, जीरो।
और दोनों डायरेक्शन से फोर्स हमने अलग लगाया है तो ये दोनों क्या होगा, कैंसिल आउट भी होगा। क्लियर है? अब ध्यान से देखिएगा, इसका मतलब इस तरीके का हम लोग को देखना है। अब ये ही क्यों आया, हम लोग को इसको प्रूफ करना है। ये वाले फोर्स और ये वाले फोर्स इक्वल एंड अपोजिट होंगे, ये बात तो हम लोगों को समझ में आया था कि मोमेंट में कि दो फोर्स होंगे, दोनों इक्वल होंगे, बट डायरेक्शन जो होंगे अपोजिट होंगे, तभी मोमेंट जनरेट करेगा, दैट इज कपलिंग। यहां पे भी वही चीज हो रहा है। तो हम लोग अब इसको देखना चाहते हैं कि हो क्या रहा है। क्लियर है? अब बड़े ध्यान से हम लोग देखेंगे कि क्या बात कर रहे हैं। मैं सारे बोर्ड, पूरे बोर्ड को मैं साफ करता हूं, बड़े ध्यान से देखना। देखो यहीं से समझ में आएगा कि कितने अच्छे से हम लोग सोम समझने वाले हैं। ये घिचपिच नहीं भाई, नहीं समझ में आ रहा आप जरूर मैसेज कर सकते हैं, लेकिन ऐसा होगा नहीं। अब ध्यान से देखिएगा, इसका मतलब क्या है। अब मुझे समझ में आना चाहिए कि क्या मैं करना चाह रहा हूं। इसको थोड़ा सा सिंपलर फॉर्म में मैं दिखाने की कोशिश कर रहा हूं, ठीक है। कैसे देखना ध्यान से, आराम से इसको देखना कि क्या मैं बोल रहा हूं। यहां पे और नीचे बनाता हूं मैं, जो मैंने पढ़ाया अभी वही मैं दिखाना चाह रहा हूं, बड़े ध्यान से देखना, ठीक है। देखिएगा, ठीक है। ये वाला एक्सिस क्या है, वाई एक्सिस है। ये वाला एक्सिस क्या है, जेड एक्सिस है। ये वाला एक्सिस क्या है, एक्स एक्सिस है, ठीक है। मैं अभी सिर्फ और सिर्फ देखिएगा, जब इसके ऊपर लोड डाल रहा था तो इसको अपोजिट डायरेक्शन में इधर करेगा, दैट इज नॉर्मल स्ट्रेसेस। उसको हम लोगों ने देखा है क्या कि एक बॉडी ऐसे है, अगर इधर से फोर्स लगा रहा है तो इसको इधर से फोर्स लगाना पड़ेगा, अगर एक बॉडी इधर है तो इधर से फोर्स लगाना पड़ेगा, अगर कोई इधर से फोर्स लगा रहा है तो इसके पीछे से फोर्स लगाना पड़ेगा, तो ये नेट क्या हो जाएगा, जीरो। जैसे हम लोग देखेंगे इसको, समझिएगा कि क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है। मान लीजिए एक छोटा सा मैं फिगर बनाता हूं, क्यों क्यों परेशान हो रहे हो भाई, सब बना के दिखाएंगे। यहां पे अगर सिग्मा वाई वाई है, यहां पे सिग्मा एक्स एक्स है और यहां पे सिग्मा जेड जेड है। अगर अब देखो यहां पे कुछ नहीं है तो ये बॉडी अगर मैं सिर्फ एक्स वाई, एक्स वाई, वाई डायरेक्शन में देखता हूं तो ये तो इसको खींच के ले जाएगा, तो इसको रिस्ट्रेंट करने के लिए मुझे फोर्स कैसा लगाना पड़ेगा, sigma Y Y. Direction negative है, ये पॉजिटिव डायरेक्शन में, ये क्या है निगेटिव डायरेक्शन में, इस पे भी हम लोग बात करेंगे, अभी फिलहाल नहीं करना चाह रहा हूं मैं। यहां पे देखिएगा आप इस फोर्स को अगर ये मैं खींच के ले जाऊं इधर तो ये तो खींच के ले जाएगा, तो यहां से एक फोर्स सिग्मा जेड जेड ये निगेटिव डायरेक्शन में। यहां से अगर मैं देखूंगा तो इस पॉइंट के ऊपर फोर्स लगाऊंगा सिग्मा एक्स एक्स, ये भी कैसा निगेटिव डायरेक्शन में, तो यहां पे तो नेट फोर्स क्या हो रहा है, जीरो हो रहा है। यहां पे अगर मैं देखो ध्यान से देखना, summation of F X is equal to zero, मतलब sigma X X is equal to क्या होना चाहिए, सिग्मा एक्स एक्स बराबर है ना sigma X X. Summation of F Y अगर जीरो मैं करना चाहता हूं तो sigma Y Y is equal to क्या होगा, सिग्मा वाई वाई, दोनों बराबर होंगे, इक्वल एंड अपोजिट होंगे, ये इधर की तरफ इधर की तरफ। जैसे वही मुझे कोई इधर से खींचना चाह रहा है, मैं हिलना नहीं चाह रहा हूं, तो मैं बोलूंगा चल तू मेरे को इधर से सपोर्ट कर, इसके यूनिट अपोजिट डायरेक्शन। ये इधर से दस किलो न्यूटन फोर्स लगा रहा है तो इधर से भी दस किलो न्यूटन लगाऊंगा, तो मैं स्टैटिक रहूंगा, लेकिन मेरे अंदर स्ट्रेस जनरेट होगा, लगा कि हाथ कोई कबाड़ के लेके जा रहा है, मेरे बॉडी में डिफॉर्मेशन होना स्टार्ट होगा, लेकिन मैं हिलूंगा तो नहीं ना। तो यही तो स्ट्रेस है, यही तो मेरा ताकत है, मैं उस फोर्स को कितना देर तक उसको रेसिस्ट कर पा रहा हूं, यही तो मेरा ताकत है। तो यहां से summation of F X, summation of F Y, summation of F Z पे भी ये काम हो गया, इसलिए मैं इसको यहां पे अब नहीं दिखाऊंगा कि summation of F X, summation of F Y, summation of F Z तीनों क्या है, जस्टिफाइड है, ये यूनी डायरेक्शन में है, यूनी एक्सेल लोडिंग पे हम लोग पहले ही चेक कर चुके हैं। अब मुझे क्या करना है, यहां पे शियर फोर्स को लगाना है। एक एक डायरेक्शन में मैं पहले सोल्व करता हूं, फिर दूसरे डायरेक्शन में अपने आप समझ में आएगा कि मुझे करना क्या है, देखना क्या है कि मुझे करना क्या है, ये मैं सोल्व करता हूं। यहां से मान लीजिए एक शियर स्ट्रेस लग रहा है, इस तरीके का कोई शियर स्ट्रेस लग रहा है, मान लीजिए ये सिग्मा एक्स एक्स है, लेकिन मुझे नहीं पता कि इसका नाम क्या है, मैं इसका नाम दे रहा हूं टाउ वन, ठीक है, इसका नाम क्या दे रहा हूं, टाउ वन। यहां पे इसका नाम दे दिया मैंने इस तरीके से, इस तरीके से ध्यान से देखना, इसका नाम मैंने दे दिया टाउ टू। यहां पे इसके अपोजिट फेस पे मैंने फोर्स लगा दिया ऐसा ऐसा ऐसा, बड़े ध्यान से देखना भैया, सोम है, थोड़ा सा जल्दीबाजी हम लोग को नहीं करना है, बाद में अपने आप कॉन्सेप्ट बन जाएंगे। इसको मैंने नाम दे दिया टाउ वन डैश दे दिया, ठीक है। यहां पे इस डायरेक्शन में है तो यहां पे मैंने फोर्स इस तरीके से मान लिया, ये है। अब क्यों मान लिया है वो मैं बताऊंगा। टाउ टू डैश है, टाउ टू डैश है, क्या है? टाउ टू डैश है। अब मैं नीचे वाले को मैं मिटाता हूं। मुझे क्या करना है? Summation of F X zero, summation of F Y zero, summation of F Z zero. मुझे क्या लगाना है? इक्विलिब्रियम कंडीशन लगाना है। इक्विलिब्रियम कंडीशन पे क्या काम करना है? Summation of F X zero, summation of F Y zero और summation of F Z is equal to zero. ये तो हो गया फोर्स का इक्विलिब्रियम। क्या है? Force equilibrium. अब मोमेंट का equilibrium, summation of M X zero, summation of M Y zero, summation of M Z zero. एक सॉल्व करके देखेंगे, कहानी अपने आप क्लियर हो जाएगा कि हमें करना क्या है। अब मैं इससे मैं फोर्स इक्विलिब्रियम लगाता हूं। क्या लगाता हूं? फोर्स इक्विलिब्रियम लगाता हूं। मैं समेशन ऑफ, समझिएगा, समेशन ऑफ एफ एक्स लगाता हूं। एक्स डायरेक्शन में summation of F X zero लगाता हूं। समेशन ऑफ एफ एक्स क्या लगाता हूं? जीरो। एक्स डायरेक्शन में फोर्स कौन लग रहा है? देखना, ये वाले फोर्स क्या है एक्स डायरेक्शन में, और ये फोर्स, ये स्ट्रेस क्या लग रहा है एक्स डायरेक्शन में, ये क्या लग रहा है एक्स डायरेक्शन में। यहां से यहां तक का जो वैल्यू है, यहां से इस ओरिजिन से मान लेता हूं ये है वो, तो ये वाले जो वैल्यू है उसको हम लोग क्या नाम दे, ए दे सकते हैं, बी दे सकते हैं और इसको सी दे सकते हैं। तो ये वाले नाम मैं इसको ए दे रहा हूं, इसका नाम बी दे रहा हूं और इसका नाम सी दे रहा हूं, ठीक है। इस, इसी के पैरेलल ये बराबर होगा, तो ये मैंने नाम ए दे दिया, कोई दिक्कत की बात इसमें नहीं है, ठीक है। तो ये ए है, ये बी है और ये सी है। इसको कैसे भी नाम दे सकते हो अपने कोरस्पॉन्डिंग, मुझे कोई इसमें एलर्जी है ही नहीं, मैं नाम समझा रहा हूं कि क्या है। Summation of F X, X direction में ये और एक्स डायरेक्शन में ये, मैंने समझाया था ना, समेशन ऑफ एफ एक्स क्या होना चाहिए? जीरो। अगर ये मान लीजिए टाउ टू से और ये टाउ थ्री से इधर की तरफ जाए और ये क्या होना चाहिए? इक्वल एंड अपोजिट। तो फोर्स मैंने क्या लिखा? Force equilibrium. फोर्स इक्विलिब्रियम क्या लगाऊंगा? स्ट्रेस इनटू एरिया। क्या लगाऊंगा? Stress into area. तो स्ट्रेस इस, इस प्लेन के ऊपर स्ट्रेस क्या है? Tau two into tau two, क्या हो रहा है? लाइट हो रहा है। टाउ टू, इधर से लिखता हूं, टाउ टू इंटू इसका एरिया क्या है? A into C, A into C minus ये वाला एक्स प्लेन पे टाउ टू डैश इंटू ये वाला सी और ये वाला A, A into C is equal to zero. अब यहां पे देखते हैं summation of F Y is equal to zero, ये वाला क्या है? वाई डायरेक्शन में है। देखिएगा tau one into stress into area, force निकाल रहा हूं तो स्ट्रेस इंटू एरिया, तो यहां से एरिया, एरिया क्या है? बी और ये इंटू सी, तो बी इंटू सी माइनस ये वाला क्या है डायरेक्शन में, ये वाला मैं मान लेता हूं पॉजिटिव, तो ये अपोजिट है तो निगेटिव, और नेट समेशन क्या होना चाहिए? जीरो, तो डिक्रीज करूंगा तभी माइनस करूंगा, तो tau one dash into B into C, B into C is equal to zero. और वैसे इतना करने की जरूरत नहीं है, मैं पहली बता रखा हूं, मैं इतना नहीं करूंगा कभी भी। मैं सीधा जानता हूं कि किसी भी चीज को समेशन जीरो करना है तो एक तरफ से पॉजिटिव तो दूसरे तरफ से निगेटिव, दोनों को बराबर होना चाहिए तभी इफेक्ट जीरो होगा। अगर एक भी इफेक्ट खराब हुआ, चाहे ज्यादा हुआ कम हुआ, तो कहानी खत्म हो जाएगा। तो मुझे क्या करना है, सिंपल सी बात है, ऐसा सब लॉजिक में ये लगाना है। अगर ये मैं करता हूं तो tau two into A into C is equal to tau two dash A into C हो गया। ए सी और ए सी क्या है, tau two is equal to tau two dash. यहां से जीरो की तरफ जाओगे तो tau one is equal to tau one dash, क्योंकि एरिया क्या है सिमिलर है, तो tau one is equal to tau one dash. लेकिन अगर ये पॉजिटिव है तो ये क्या होना चाहिए, निगेटिव होना चाहिए तभी। इसका मतलब क्या है, यहां से एक लॉजिक लेके आएंगे कि क्या है, यहां से नोट आप करोगे कि क्या है note, shear stress on opposite face, ये क्या है पॉजिटिव एक्स, ये क्या है निगेटिव एक्स प्लेन पे है। तो shear stress on opposite face, shear stress, shear stress on opposite face, मैं प्रूफ कर रहा हूं, opposite face, shear stress on opposite face are equal and opposite, are equal and opposite. आप दोनों चीजें देख लो, Tau one is equal to tau one dash, tau one is equal to tau one dash. तो टाउ वन इस डायरेक्शन में तो टाउ वन डैश इस डायरेक्शन में, तभी तो ये मोमेंट भी जनरेट करेगा। अभी हमने सिर्फ प्रूफ किया कि टाउ वन और टाउ वन डैश दोनों बराबर होंगे लेकिन इक्वल डायरेक्शन में, अपोजिट डायरेक्शन में होंगे। टाउ टू और टाउ टू डैश दोनों बराबर होंगे लेकिन इक्वल अपोजिट, सॉरी इक्वल होंगे और अपोजिट डायरेक्शन में होंगे। This is the important. तो कभी भी हम शियर स्ट्रेस देखेंगे तो ये वाला कंडीशन पे हम लोग बात करेंगे कि क्या हो रहा है। अब दूसरा चीज हम लोग को क्या करना है, यहीं से मैं फोर्स के बाद मैं मोमेंट का एनालिसिस करता हूं। तो इसी तरीके से अब देखना, कोई मेरे से बोले कि इस डायरेक्शन में लगाओ और इस डायरेक्शन में लगाओ, तो मैं बोलूंगा कि आप जो इस डायरेक्शन में लगाओगे उसके अपोजिट उधर लगाना। इस डायरेक्शन, अब बस एक ही तो है ना, जेड डायरेक्शन ही तो बचा हुआ है, कहानी खत्म। तो जो भी इस डायरेक्शन में लगाओगे उसके अपोजिट लगाना, कहानी खत्म हो जाएगा। अब मुझे क्या करना है, मोमेंट एनालिसिस करना है, मोमेंट इक्विलिब्रियम लगाना है। मुझे क्या चाहिए, समेशन ऑफ मोमेंट, कोई भी एक डायरेक्शन के से हम लोग बात करेंगे, summation of M is equal to zero होना चाहिए। मतलब anti clock couple and clockwise couple दोनों का समेशन क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए। ठीक है, अब ध्यान से देखिएगा, अब मैं देखना चाह रहा हूं, अब देखो ये एक कपल है, समझना, ये वाला टाउ वन, टाउ वन और tau one dash, tau one dash और टाउ वन, ध्यान से देखना, ये वाला डिस्टेंस कितना है, कितना है, ये वाला से ये वाला डिस्टेंस है, ये वाला डिस्टेंस कितना है, ए है। यहां से अगर मोमेंट निकालना चाहूंगा तो मैं क्या करूंगा, टाउ वन इंटू ए, अगर ये तो टाउ है, अगर मैं इसको एस एरिया से मल्टीप्लाई करूंगा तो एरिया कौन सा है, बी और इंटू सी, क्या है, B into C, B into C, और यहां पे क्या है, बी इंटू सी। अब ये बन गया फोर्स और इंटू एरिया, तो ये मोमेंट क्या होगा, एंटी क्लॉक, और ये मोमेंट क्या होगा, क्लॉक। बोलो, ये मोमेंट कहां से, इस डायरेक्शन में, ये मोमेंट इस डायरेक्शन में। ये चीज हमें समझना है कि क्या हो रहा है। तो यहां से एक कपल इस तरीके से लेकर के क्या हो गए, आगे आए, तो यहां से क्या होगा, ये वाला ये इस डायरेक्शन में, ये वाला इस डायरेक्शन में, मतलब ये इस तरीके से कहानी समाप्त हो गया। अगर मैं यहां से फोर्स लगाऊं तो ये इस डायरेक्शन में, ये इस डायरेक्शन में, यहां से मोमेंट जो आ रहा होगा इसके कोरस्पॉन्डिंग देखना, ये वाला क्या होगा, एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट, ये वाला क्या होगा, एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट। इस तरीके से मोमेंट जनरेट करना स्टार्ट करेगा। तो anti clockwise moment, anti clockwise moment नेट मोमेंट क्या होना चाहिए? जीरो। तो एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट और क्लॉकवाइज मोमेंट दोनों क्या होने चाहिए? बराबर होने चाहिए, तभी इक्विलिब्रियम कौन सा लग रहा है? मोमेंट। अब दूसरा फोर्स देखना, ये वाला, ये वाला मोमेंट कैसा लगा है? एंटी क्लॉक। ये वाला कैसा लगाएगा? क्लॉक। कैसे समझना, एक फोर्स इधर, दूसरा फोर्स इधर, यहां पे टाउ टू, यहां पे टाउ टू डैश, स्ट्रेस है इनटू एरिया, तो टाउ टू कहां लगा है? ए इंटू सी। कहां लगा हुआ है? A into C. Stress into area, load बन गया, फोर्स बन गया। और ये वाला डिस्टेंस कितना है? देखो बी डिस्टेंस है। तो अब देखो एंटी क्लॉक, अब ये वाला मोमेंट कैसा आया? देखो ये वाला मोमेंट कैसा आया, ये मोमेंट जो आया वो कैसा आ रहा है? ऐसा वाला मोमेंट आ रहा है, देखो ऐसे घुमाएगा तो ये क्या है? क्लॉकवाइज, ये क्या है? एंटी क्लॉकवाइज। तो एंटी क्लॉकवाइज जो है क्या है? Tau one B into C, tau one और टाउ वन डैश दोनों बराबर हैं, ये हमारे को यहां पे दिख रहा है इक्वेशन में। तो tau one B into C, ये तो हो गया force into perpendicular distance A is equals to, उधर देखो टाउ टू, टाउ टू और टाउ टू डैश बराबर है, A into C, this is the force, perpendicular distance B. अब देखो A B C, A B C, तीनों A B C, A B C, A B C, A B C, और यहां पे क्या बन गया? Tau one is equal to tau two. अब टाउ वन क्या है और टाउ टू क्या है ये हम लोगों को क्या है पता है। अब टाउ वन को मैं चेक करता हूं तो टाउ वन क्या है, इसका नाम क्या देंगे? टाउ तो है ही, कौन सा प्लेन पे है? एक्स प्लेन पे है। डायरेक्शन कौन सा है? वाई है। किस प्लेन पे है? वाई प्लेन पे है। डायरेक्शन क्या है? एक्स है। इसका मतलब tau X Y, tau Y X क्या है? दोनों इक्वल हैं। और कहानी सुन, इसका मतलब क्या है कि जब ये इस तरीके से घूमना चाह रहा था तो ये फोर्स इसको क्या कर रहा है? रोक रहा है। ये क्या कर रहा है? रोक रहा है। ये इधर घूमना चाह रहा है, ये कर रहा है चल तू उधर घूम। तो दोनों अगर बराबर होगा तो मैं इधर जा रहा हूं और कोई धक्का देने वाला बराबर हो तो मैं वहीं पे खड़ा रहूंगा। यही फोर्स का एनालिसिस हमें करना था और कुछ भी करना ही नहीं है। इससे हम लोग समझ में आएगा कि क्या लिखना है कि shear stress on adjacent plane और perpendicular faces are equal in magnitude and directed such that both points towards, both point towards किसके तरफ हम लोग बोथ पॉइंट टुवर्ड्स और both points away from the line of intersection of planes. इस बात को मैं पहले लिखता हूं, फिर मैं बात करूंगा कि क्या है। ठीक है, लिख-, क्या लिख-, क्या लिखना है? शियर स्ट्रेस ऑन एडजेसेंट, लिखता हूं मैं, shear stress, shear stress on adjacent and perpendicular faces are equal magnitude and are directed towards, directed such that लिख देते हैं, such that both points towards or both points away from the line of किसका? Line of intersection of planes, line of intersection of plane, intersection of plane. Clear? अब ये बात क्या है देखना, इसका मतलब जो इसको मैंने सीधा सीधा समझाता हूं, मैं आरसीसी जब मैं पढ़ाता हूं वहां पे मैं सीधा सीधा समझाता हूं कि हेड एडजेसेंट का मतलब बगल वाला, या ये वाला, ये वाला, ये वाला और ये वाला, ये वाला और ये वाला, बगल वाला दिखाना, ये वाला समझिएगा आराम से। एडजेसेंट का मतलब ये वाला और ये वाला क्या है, इसको देखना। ये वाला में क्या है, या तो ये एडजेसेंट परपेंडिकुलर है, परपेंडिकुलर है, ये डायरेक्शन अगर इधर है तो ये इधर होंगे, अगर ये इधर हो गया तो अब इसको इधर तो कर नहीं सकते, तो ये क्या है, इसको बोलते हैं टेल और इसको बोलते हैं हेड, इसको बोलते हैं हेड और इसको क्या बोलते हैं टेल। तो हेड टू हेड और tail to tail, head to head tail to tail, ये जस्टिफाइड होना चाहिए। तो एडजेसेंट टू परपेंडिकुलर का मतलब ये सरफेस और ये, तो इक्वल एंड क्या होना चाहिए, अपोजिट होना चाहिए एक तरीके से। ये इधर की तरफ घुमाए तो ये इसको इधर की तरफ घुमाए, ठीक है। और इधर क्या है, टेल, तो ये भी टेल से स्टार्ट होना चाहिए, तभी ये वाला डायरेक्शन ऐसे आएगा। क्लियर है? इस तरीके से आपको सोचना है, समझना है कि क्या मैं बोल रहा हूं। तो यहां से आपको यह समझ में आ गया कि शियर स्ट्रेस जो होगा इक्वल एंड अपोजिट डायरेक्शन में होगा, और एडजेसेंट पे जो होगा देखो टुवर्ड्स या तो अवे, हेड टू हेड या टेल टू टेल, तभी शियर स्ट्रेस जनरेट होगा, अदरवाइज नहीं होगा। और यही दो कंक्लूजन मैं कैसे लेके आया हूं, देखो shear stress on opposite faces are equal and opposite, और रिजल्ट क्या आ रहा है, shear stress on adjacent and perpendicular faces are equal in magnitude and are directed such that both points towards और बोथ पॉइंट्स अवे। टुवर्ड्स दोनों तो दोनों चिपके तो और चिपके, दूर जाए तो और दूर जाए, मतलब head to head tail to tail से जस्टिफाइड होना चाहिए। क्लियर है? इसका मतलब टाउ वन और टाउ वन वन डैश क्या है ये हम लोगों को समझ में आ गया, और वन टू क्या है ये भी हम लोगों को समझ में आ गया। अब हम लोगों को इसका ये सब चीजें हम लोग कैसे बना रहे हैं, क्या कर रहे हैं, हम लोगों को यहां तक समझ में आ जाएगा कि क्या है। ठीक है, अब मैं इक्विलिब्रियम कंडीशन सोल्व कर दिया। अब मैं इसको स्ट्रेस टेंसर में कैसे रिप्रेजेंट करते हैं जो मैं समझाता हूं। तो इसीलिए मैं क्यों ऐसा लिख रहा था वो आपको समझ में आ गया होगा कि क्यों लिख रहा था। तो कुल मिलाकर के अब हम लोग को और कुछ लिखना है। ये, ये पॉइंट फर्स्ट टॉपिक में और हुक्स लॉ बहुत इंपॉर्टेंट है समझने के लिए, क्योंकि ये कम समझ में आएगा तो प्रिंसिपल स्ट्रेसेस एंड स्ट्रेन कम समझ में आएगा, क्योंकि इसी का हम लोग वहां पे प्लेन को घुमा करके, तोड़ करके, फोड़ करके, कट करके देखते हैं, तो ये चीज देखना जरूरी है। यहां पे ठीक है, इस तरीके से देखते हैं।
मैं फिर से बना रहा हूं, इस बार मैं दूसरे स्टाइल से बना रहा हूं, ध्यान से देखना इस तरीके से, ठीक है। अब मैं फिर से लिखता हूं, आप फिर से देखेंगे कि इस फोर्स को हम लोग क्या लिख रहे थे, सिग्मा एक्स एक्स। यहां से ये फोर्स को क्या लिख रहे थे, सिग्मा वाई वाई। इस फोर्स को क्या लिख रहे थे, सिग्मा जेड जेड, ठीक है। अब मैं लिखता हूं, ध्यान से देखिएगा, यहां पे फोर्स कैसा लिख रहा हूं, ऐसा, और यहां पे ऐसा, यहां पे ऐसा। मैंने अब तो समझ में आ गया ना कि मैं ऐसा ही क्यों बना रहा हूं, क्योंकि इसका हेड टू हेड और इसका टेल टू टेल होना चाहिए। तो मैं अभी दो ही डायरेक्शन में बात कर रहा हूं इसका। अब देखो ये हेड तो ऊपर की तरफ क्या होगा, हेड। क्यों बना रहा था, अब समझ में आ रहा ना, हेड टू हेड। और ये हेड है तो इधर की तरफ क्या होना चाहिए, हेड ही होना चाहिए। देखिएगा डार्क दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, दिख रहा है। चलिए अब यहां पे देखते हैं, ये वाला कौन सा प्लेन, एक्स प्लेन, डायरेक्शन कौन सा, वाई, कौन सा प्लेन, एक्स, डायरेक्शन कौन सा, जेड, कौन सा प्लेन, वाई, डायरेक्शन कौन सा, एक्स, कौन सा प्लेन, वाई, डायरेक्शन कौन सा, जेड, कौन सा प्लेन, जेड, कौन सा डायरेक्शन, एक्स, कौन सा प्लेन, जेड, डायरेक्शन वाई, डायरेक्शन क्या है, वाई। अब मुझे क्या करना है, टेंसर क्वांटिटी लिखना है, मैट्रिक्स के फॉर्म में लिखना है। बड़े ध्यान से देखना, समझ में आ जाएगा। मैं पहले एक्स डायरेक्शन लूंगा, फिर वाई, फिर Z. X X, sigma X X, और अगर मैं एक्स डायरेक्शन में ले रहा हूं तो टाउ एक्स और tau X. X X direction में है मतलब X plane X direction, X plane Y direction, X plane Z direction. देखो यही है, X direction, Y direction, Z direction. इस पे देखता हूं मैं सिग्मा, सॉरी इसको देखते हैं थोड़ा सा, वैसे भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मैं देखता हूं यहां पे टाउ वाई एक्स और सिग्मा वाई वाई और यहां पे टाउ वाई जेड। यहां पे देखते हैं tau Z X, X Y Z लिखना चाह रहा था, ठीक है, और एक्स वाई एक्स लिखना चाह रहे थे, एक्स एक्स एक्स, इस तरीके से X Y Z X X X X Y Z Z Z Z लिखना चाह रहा हूं। तो यहां पे टाउ, अ, जेड वाई और सिग्मा जेड जेड लिखना चाह रहा हूं, ठीक है, जेड जेड। देखिएगा, this is the tensor quantity, this is the tensor. मैंने क्या समझाया था कि जो मैग्नीट्यूड जो है वो जीरो ऑर्डर टेंसर है। इसका मतलब जो भी स्केलर क्वांटिटी है, समझिएगा, जो भी मैग्नीट्यूड बोलना सही नहीं है, सिर्फ और सिर्फ जिसके पास मैग्नीट्यूड है वो स्केलर होगा। इसका मतलब जो स्केलर है वो जीरो ऑर्डर टेंसर है। जो भी क्वांटिटी वेक्टर है वो फर्स्ट ऑर्डर टेंसर है। क्या है? फर्स्ट ऑर्डर टेंसर है। जो टेंसर है जिसके साथ हम लोग कुछ भी नहीं बोल रहे हैं वो सेकेंड ऑर्डर टेंसर है। मतलब स्ट्रेस इज अ टेंसर। हम लोगों ने ये चीजें देखा। इसका मतलब इस पॉइंट के ऊपर अगर मैं बात करना चाहूं तो this is the normal stresses, normal stresses, और हम लोगों ने प्रूफ किया था ये वाला और ये वाला, ये वाला और ये वाला बराबर होगा। ये हमने प्रूफ किया है कि ये वाला और ये वाला क्या होगा, बराबर होगा। इसका मतलब ध्यान से देखिएगा, टाउ एक्स वाई और tau Y X, tau X Y is equal to tau Y X, momentum equilibrium, moment equilibrium से हम लोगों ने ये देखा था, टाउ एक्स वाई और टाउ वाई एक्स। देखिएगा इक्वल एंड अपोजिट टाइप पे देखिएगा, एक्स जेड और Z X, tau X Z is equal to tau Z X. अब क्या बचा, tau Y Z is equal to tau Z Y. अब ध्यान से देखो, ये डायरेक्शन, ये वाला और ये वाला क्या होगा, इक्वल एंड अपोजिट, मतलब मोमेंट के हिसाब से ये वाला दोनों क्या होंगे बराबर, ये दोनों क्या होंगे बराबर, ये दोनों क्या होंगे बराबर। तो यहां से टोटल जो ये सब आए, ये क्या आए, तीन आए यहां से और तीन ये वाला छह। इसका मतलब एट एनी पॉइंट नाइन स्ट्रेस हम लोग कंपोनेंट, नाइन स्ट्रेस कंपोनेंट रख रहे हैं, जिसमें से तीन तो नॉर्मल हैं लेकिन छह जो हैं वो क्या है, शियर हैं। तो हम लोग लिखते हैं at any point Nine stress component, nine stress component. Nine में से जो थ्री हैं ये क्या है? नॉर्मल स्ट्रेसेस हैं। क्या है? नॉर्मल स्ट्रेसेस हैं। और सिक्स जो है वो क्या है? शियर है। ध्यान से देखिएगा। और ये सिक्स में से तीन इक्वल हैं एक दूसरे के, तीन तीन है। तो यहां से क्या आया गए, कोई एक वाला तीन ले लो और तीन ये ले लो। इसका मतलब मुझे किसी भी पॉइंट के ऊपर अगर बात करना पड़ेगा तो यहां से छह शियर स्ट्रेस लिए, लेकिन मुझे तीन जो है वो कंप्लीमेंट्री ही मुझे दिख रहा है। ये चीजें हम लोग को देखना पड़ेगा कि तीन और तीन दोनों क्या है, बराबर हैं। तो मुझे एक पॉइंट पे मिनिमम छह कंपोनेंट मिल जाए तो मैं उसका एनालिसिस कर दूंगा, कहानी सोल्व कर दूंगा। क्या मैं कह रहा हूं कि टाउ एक्सजेड और ये वाला सब क्या है, बराबर है, इसलिए हम लोग इसको क्या बोल रहे हैं, कंप्लीमेंट्री स्ट्रेसेस बोल रहे हैं। इन दोनों को क्या बोल रहे हैं, कंप्लीमेंट्री। जैसे हम लोग बोलते हैं ना कि एक दोनों का कंप्लीमेंट है, मतलब ये है तो ये है, ये है तो ये है, तो टाउ एक्स वाई है तो टाउ वाई एक्स भी है और दोनों बराबर भी है, इसीलिए। ठीक है, क्लियर है भाई। अब यहां पे मैं कह रहा हूं कि एट इन थ्री डी हेंस, यहां पे मैं लिख ही देता हूं, hence in three D condition, three dimensional condition, six, six stress component are require. Hence in three D condition six stress component, six stress component are required to analysis required. Six stress component are required. इसको इंपॉर्टेंट मार्क करना। अब कौन कौन सा होगा वो देख लो, sigma X X, sigma Y Y और सिग्मा जेड जेड, और उन तीनों को देख लो, टाउ एक्स वाई लिख दिए, टाउ एक्स जेड लिख दिए और टाउ वाई जेड लिख लिए। ये छह कंपोनेंट चाहिए, तो थ्री कंडेन क्या एक्स जेड या जेड एक्स एक ही है, कोई दिक्कत नहीं है, कैसे भी लिख लेंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। तो ये कंपोनेंट मुझे चाहिए, कहानी सोल्व, ठीक है, ये है। लेकिन ये थ्री डी में चाहिए, मतलब कंक्लूजन मैं कर रहा हूं फटाफट कि एक जनरल रिक्वायरमेंट बता रहा हूं, एक कोई पॉइंट लूंगा हाइपोथेटिकली, उसके ऊपर नौ स्ट्रेस एराइज होंगे, नौ में से तीन जो होंगे नॉर्मल होंगे, छह जो होंगे सीयर होंगे, छह सीयर होंगे, और छह में से तीन कंप्लीमेंट्री होगा, तो तीन वहां से और तीन नॉर्मल, छह स्ट्रेस हमें चाहिए। लेकिन टू डायमेंशनल इक्वेशन में क्या होगा, हम लोगों को यह समझना होगा। क्या टू डायमेंशनल इक्वेशन में क्या होगा? तो टू डायमेंशनल इक्वेशन में क्या होगा, ये सब हटाओ और सीधा सीधा ये वाला बनाओ, टू बाई टू का मैट्रिक्स टेंसर बनेगा। क्या होगा, इन टू डायमेंशनल इक्वेशन ऐसा मैट्रिक्स बनेगा, कहानी सॉल्व। तो मैं इसको लिखता हूं इन टू डायमेंशनल कंडीशन। क्या लिख रहा हूं, in two dimensional condition, in two D condition, in two D condition. Two D condition में क्या है देखो, एक्स डायरेक्शन में एक्स एक्स, वाई डायरेक्शन में Y Y, normal X X Y Y, इस डायरेक्शन पे shear that is tau X Y, इसका कंप्लीमेंट्री यहां टाउ वाई एक्स, ये दोनों क्या होंगे बराबर, दोनों में से एक। तो टोटल स्ट्रेस यहां पे कितना जनरेट होंगे, टोटल कितना फोर, फोर में से टू कितना नॉर्मल और टू कितना, टू किसका सीयर। ये सीयर क्या होंगे, एक एक बराबर होंगे। तो यहां से टोटल अगर मैं लूं ये वाला और ये वाला क्या होंगे बराबर, तो टू डायमेंशनल कंडीशन में टोटल नंबर ऑफ स्ट्रेस कितना चाहिए, थ्री चाहिए, थ्री स्ट्रेस हमें चाहिए। थ्री स्ट्रेस कौन सा, टू डायमेंशनल में थ्री स्ट्रेस कौन सा, sigma X X, sigma Y Y और टाउ एक्स वाई दे दे, कहानी खत्म।
इसीलिए जनरली आप जनरली टू डायमेंशनल कंसेप्ट पे जब जब देखे देखोगे मैक्सिमम क्वेश्चन टू डायमेंशनल पे ही हम लोग के पास रहता है। तो टाउ ये वाला चीजें क्या होंगे, थ्री चीजें दिए जाएँगे, थ्री स्ट्रेस दिए जाते हैं। इससे हम लोग क्या करते हैं, एनालिसिस कर लेते हैं, कहानी सोल्व कर लेते हैं। ठीक है, तो ये क्या है, तीन टू डायमेंशनल कंडीशन में ये क्लियर। अब लास्ट पॉइंट बचा है हम लोग का शियर स्ट्रेस का, पूरा स्ट्रेस का हमने निचोड़ निकाल दिया। अब मुझे लास्ट कंडीशन बताना है, sign convention for shear stress. अभी तक हम लोगों ने बस ड्रॉ किया है sign convention for shear stress, sign convention for shear stress. देखो नॉर्मल स्ट्रेस का साइन कन्वेंशन मैं फिर से बोल देता हूं। नॉर्मल स्ट्रेस का साइन कन्वेंशन हम लोग जानते हैं कि टेंसाइल जो होता है वो हम लोग लेते हैं पॉजिटिव, और कंप्रेसिव जो होते हैं उसको हम लोग बोलते हैं निगेटिव। ये हार्ड एंड फास्ट नहीं है, लेकिन बड़े-बड़े अच्छे-अच्छे बुक में या हम लोग का आदत है, मैंने बोला ही था कि टेंशन से इलोंगेशन होता है, लेंथ बढ़ता है, डायमेंशन बढ़ रहा है, लेकिन उसके दो जो लेटरल डायमेंशन वो घट भी रहे हैं। तो हम लोग लॉन्गिट्यूडिनल के बारे में बात करते हैं तो बढ़ता है, इसलिए हम लोग पॉजिटिव ले लिए और कंप्रेसिव को निगेटिव ले लिए, एंड वाइस वर्सा आप ले सकते हो, कोई दिक्कत मुझे किसी भी चीज में नहीं है। इस पे मेरे को फोकस नहीं करना, ये बड़ा आसान है। थोड़ा सा साइन कन्वेंशन मुझे शियर में थोड़ा सा दिमाग लगाना है। शियर स्ट्रेस का sign convention, shear stress sign convention, sign कैसा लेता है हम लोग ये देखते हैं। कन्वेंशन बड़ा आसान सा है। मैं इसको, कुछ लोग क्या बोलते हैं, इसको ऐसे बताते हैं कि पॉजिटिव प्लेन में अगर पॉजिटिव डायरेक्शन में है तो पॉजिटिव, पॉजिटिव प्लेन में निगेटिव डायरेक्शन में है तो निगेटिव, इस तरीके से बात करते हैं। हमें ऐसा नहीं करना है। मैं पहले एक फिगर बनाऊँगा, उससे मैं समझाऊँगा कि क्या हो रहा है, बड़ा आसानी से याद हो जाएगा, आप ध्यान से देखिए। ठीक है, इस पे मैंने वाई एक्सिस का नोटेशन डाल दिया और इस डायरेक्शन में एक्स एक्सिस का हमने नोटेशन डाल दिया। ठीक है, ये है एक्स एक्सिस, ये ओरिजिन है। अगर मैं इधर जाऊँगा तो पॉजिटिव एक्स एक्सिस के ऊपर हम लोग बढ़ रहे हैं, इधर मैं जाऊँगा तो निगेटिव एक्स एक्सिस के ऊपर बढ़ रहे हैं। मतलब इधर डायरेक्शन क्या हुआ, निगेटिव, और इधर डायरेक्शन क्या हुआ, पॉजिटिव। सिमिलरली इधर अगर मैं जाऊँगा तो पॉजिटिव वाई एक्सिस के ऊपर हम लोग बढ़ते हैं, अगर नीचे जाते हैं तो हम लोग निगेटिव निगेटिव माइनस वाई एक्सिस के ऊपर, निगेटिव वाई एक्सिस के ऊपर हम लोग बढ़ते हैं। क्लियर है? और अभी मैंने डब्बा से खूब देर से मैंने समझाया कि पॉजिटिव एक्सिस पे जो पॉजिटिव एक्सिस के जो परपेंडिकुलर प्लेन होगा या एरिया होगा ये भी पॉजिटिव ही होगा। तो ये पॉजिटिव प्लेन हम लोग बोल रहे हैं। क्या बोल रहे हैं? पॉजिटिव प्लेन बोल रहे हैं या पॉजिटिव फेसेस बोलते हैं। तो पॉजिटिव का परपेंडिकुलर पॉजिटिव ही प्लेन बोला जाएगा, ठीक है। और निगेटिव के परपेंडिकुलर एरिया जो फेस होगा, प्लेन होगा, उसको निगेटिव ही प्लेन बोलते हैं। और ये पॉजिटिव वाई एक्सिस है और इसके परपेंडिकुलर जो एरिया है, प्लेन जो है, इसको हम लोग positive Y, positive, positive plane ही हम लोग इसको बोलते हैं। ये निगेटिव है तो निगेटिव के परपेंडिकुलर है तो निगेटिव प्लेन ही हम लोग इसको बोलेंगे। क्लियर है? क्लियर है दोस्त? ये बात हमें अब समझ में आ गया कि अगर मेरे पास ऐसा सिस्टम है तो हम लोग ऐसा काम करेंगे। अब बड़े ध्यान से देखना, मेरे को माइनस इंटू माइनस पता है कि प्लस होता है, प्लस इंटू प्लस पता है प्लस होता है, और माइनस इंटू प्लस पता है माइनस होता है। इसको आप याद रखोगे, ज्यादा दिमाग नहीं लगाओगे। ये पॉजिटिव और ये पॉजिटिव है तो पॉजिटिव, ये पॉजिटिव और ये पॉजिटिव कभी ऐसा फॉलो कर गया तो पॉजिटिव, ये निगेटिव और निगेटिव फॉलो कर गया तो positive, negative into negative positive, negative into negative positive. अब यहां से दो कंडीशन बनेंगे, दोनों को मैं देखूंगा, खटक मार दूंगा। ध्यान, ध्यान से देखिएगा, मैं ऐसा दो फिगर बनाता हूं ताकि मैं बता पाऊं कि क्या है कैसे है। यहां से एक फिगर और दो फिगर, दोनों को जस्टिफाइड करूंगा, ज्यादा दिमाग इसमें लगाना ही नहीं है दोस्त। अब देखो ये वाला प्लेन क्या हुआ, पॉजिटिव प्लेन है और निगेटिव प्लेन है। अगर डायरेक्शन भी पॉजिटिव हो गया तो क्या होगा, पॉजिटिव। मतलब कोई डायरेक्शन ऐसा हो गया है ऐसा, इसका मतलब इसका साइन कैसा है, पॉजिटिव प्लेन पे है, पॉजिटिव प्लेन कौन सा है, प्लेन कौन सा है, पॉजिटिव, और डायरेक्शन कौन सा है, पॉजिटिव। डायरेक्शन कौन सा है, पॉजिटिव। प्लेन कौन सा है, पॉजिटिव। डायरेक्शन कौन सा है, पॉजिटिव। तो positive into positive is equal to positive.
अब यहां पे देखो, यहां पे देखो, यहां पे अगर देखो ये इस तरह डायरेक्शन है तो इसका कंप्लीमेंट्री मुझे कैसा मिलेगा? ऐसा मिलेगा, हेड टू हेड मिलेगा मुझे, हेड टू हेड मुझे मिलेगा। अब ये वाला अगर मैं यहां से देखता हूं, यहां से अगर मैं देखता हूं तो ये सरफेस कौन सा है, प्लेन कौन सा है? पॉजिटिव प्लेन है, पॉजिटिव प्लेन है। डायरेक्शन कौन सा है? एक्स पॉजिटिव में है, पॉजिटिव, पॉजिटिव इंटू पॉजिटिव क्या हो गया? पॉजिटिव। क्लियर है दोस्त? यहां पे क्या है? निगेटिव, और इसके क्या चाहिए? अपोजिट, और इसका क्या है? Equal and opposite. अगर ऐसा सिस्टम है तो हम लोग बोल देते हैं पॉजिटिव साइन। अब पॉजिटिव क्या है हम लोग बात करेंगे कि क्या है। देखते हैं यहां पे ये प्लेन कैसा है? निगेटिव प्लेन है। डायरेक्शन कौन सा है? निगेटिव डायरेक्शन है, तो निगेटिव इंटू निगेटिव क्या हो गया? पॉजिटिव। ये प्लेन कौन सा है? निगेटिव। डायरेक्शन कौन सा है? निगेटिव वाई, तो इसका निगेटिव इंटू निगेटिव पॉजिटिव। इसका मतलब ऐसा कुछ सिस्टम रहे, ऐसा कुछ सिस्टम रहे तो हम लोग इसको क्या बोलेंगे? पॉजिटिव। इसको क्या बोलेंगे? पॉजिटिव है। शियर स्ट्रेस का साइन कैसा है? पॉजिटिव शियर स्ट्रेस है, तो इसको क्या बोलते हैं? पॉजिटिव शियर स्ट्रेस। कभी भी ऐसा नहीं होगा कि एक पॉजिटिव होगा तो दूसरा निगेटिव हो जाएगा, ऐसा कभी भी नहीं होगा। जैसे इसको देखो, किसी किसी को चुल लग रहा होगा कि आपने ऐसे क्यों ले लिया, आप ऐसा लो। और शियर स्ट्रेस में दो कंडीशन देखे हो, इक्वल एंड अपोजिट, तो इक्वल एंड अपोजिट मैंने लगा दिया, ठीक है। और जो एडजेसेंट पे या तो हेड टू हेड या टेल टू टेल या हेड टू हेड, यहां पे हेड टू हेड या टेल टू टेल। क्लियर है? अब हम लोग को यहां पे देखना है ये प्लेन कैसा है, पॉजिटिव प्लेन है, डायरेक्शन कौन सा, नीचे की तरफ देखो निगेटिव है तो निगेटिव है, पॉजिटिव इंटू निगेटिव निगेटिव। यहां पे देखो क्या, यहां पे प्लेन कौन सा है, निगेटिव, डायरेक्शन कौन सा है, positive, negative into positive negative. यहां पे देखो निगेटिव प्लेन कौन सा है, निगेटिव, डायरेक्शन कौन सा है, positive, negative into positive negative.
यहां पे देखो प्लेन कौन सा है, पॉजिटिव वाई एक्सिस, डायरेक्शन कौन सा है, negative X axis, negative minus negative into positive negative. देखो एक निगेटिव हुआ तो चारों निगेटिव हुए क्या, इसको बोलते हैं निगेटिव शियर। इसको लोग बोलते हैं बड़ा डिफिकल्ट है। कहां डिफिकल्ट है यार, अब बच्चे को वही नहीं समझ में आएगा कि कंप्लीमेंट्री स्ट्रेस क्या है और बराबर कैसे हो रहा है, हेड टू हेड कैसे हो रहा है, टेल टू टेल कैसे हो रहा है, तो हमें कहां से दिक्कत होगा बात है बताओ। हम लोगों को सब कुछ पता है तो हम लोग को दिक्कत क्यों होगा बताओ। ये रहा सारे के सारे बातें जो प्रिंसिपल स्ट्रेसेस की थी, सारे के सारे खत्म हो गए। तो कैसे स्ट्रेस है, साइन कन्वेंशन शियर का कैसे लेते हैं, नॉर्मल स्ट्रेसेस का साइन कन्वेंशन कैसे लेते हैं, कैसे लगता है शियर, कैसे लगता है, नॉर्मल कैसे लगता है, सिंगल सिंगल भी देखे, दोनों को एक साथ देखे, और फिर इसी का एनालिसिस हम लोग प्रिंसिपल स्ट्रेस में करेंगे। अभी बहुत सारा चीज और भी हम लोगों को समझना है। अभी हमने Strain के बारे में बात नहीं किया गुरु, अब मुझे क्या करना है, Strain के बारे में बात करना है। तो नेक्स्ट हेडिंग डाल रहा हूं मैं, Strain. अब Strain एक छोटा सा टॉपिक है, इसमें बहुत बड़ा चीज नहीं है। जितने टाइप के स्ट्रेस हमने देखा ना, उतने ही टाइप के Strain होते हैं। जैसे हमने लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस देखा, लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस देखा तो लॉन्गिट्यूडनल Strain होगा। एक्सियल स्ट्रेस उसी को बोला था तो उसी को एक्सियल Strain बोलते हैं, मतलब उसी के corresponding. Lateral Strain, normal Strain का, नॉर्मल स्ट्रेस में के अंदर हम लोग ये सब बात किए थे। तो नॉर्मल Strain जो है वहां से आएगा। शियर स्ट्रेस देखा तो शियर Strain आएगा। मतलब लगभग जितने टाइप के आप स्ट्रेस देखे हो उतने ही टाइप के लगभग Strain भी होते हैं, क्योंकि Strain होंगे नहीं तो स्ट्रेस जनरेट कहां से होंगे। बड़े ध्यान से समझिएगा ये, इसके बारे में थोड़ा सा और हम लोग जब बात करेंगे स्ट्रेस और Strain कर्व, जैसे मैं इस पढ़ा रहा हूं आप पढ़ते ही बड़ा आराम से समझ में आ जाएगा कि क्या है स्ट्रेस एंड Strain में। हम लोग ये सब बातें और भी करेंगे कम, ए, मिक्स करके, दोनों को रिलेट करके। अभी हम लोग स्ट्रेस पूरा पढ़ लिए, अब हम लोग Strain पढ़ेंगे कि क्या है। Strain कुछ भी नहीं है, बड़े ध्यान से समझना पहले कि होता क्या है, कैसे कैसे हम लोग नाम दे रहे हैं, ये चीज समझना। हम लोगों ने स्ट्रेस के बारे में मैंने बोला कि कितने टाइप के स्ट्रेस थे, नॉर्मल स्ट्रेस थे और शियर स्ट्रेस थे। नॉर्मल स्ट्रेस फर्दर कैटेगराइज हो रहे थे लॉन्गिट्यूडनल के साथ और लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस के साथ, तो और एक्सियल उसी का नाम था, तो वहीं से हम लोग के पास लॉन्गिट्यूडनल Strain आया नॉर्मल का और लेटरल Strain आया। नॉर्मल Strain का फर्दर दो कैटेगरी हुआ, एक लॉन्गिट्यूडनल Strain और एक लेटरल Strain. लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस वहां पे दो टाइप में क्लासिफाइड हो रहे थे, एक कंप्रेसिव स्ट्रेस और एक टेंसाइल स्ट्रेस। हम्म, हाँ, मैंने क्या बोला, लॉन्गिट्यूडनल Strain दो टाइप के यहां पे भी क्लासिफाइड होंगे, एक कंप्रेसिव Strain और एक टेंसाइल Strain. कंप्रेसिव Strain क्या है, वहां पे कंप्रेसिव स्ट्रेस तो कंप्रेसिव Strain, टेंसाइल स्ट्रेस तो टेंसाइल Strain, नॉर्मल स्ट्रेस तो नॉर्मल Strain, ठीक है। लॉन्गिट्यूडनल को लॉन्गिट्यूडनल नाम दे देते हैं Strain. तो ये चीज हम लोग को देखना है। सिंपल समझना क्या है, Strain नोटेशन जो है इसका एप्सिलॉन है, E P S I O L N, E P epsilon. Notation इस तरीके से कैसे हम लोग देते हैं एप्सिलॉन, ठीक है। Strain को का नोटेशन एप्सिलॉन है, ये है। अब Strain है क्या ये हम लोग समझते हैं कि simple stress से जो डिफॉर्मेशन प्रोड्यूस होता है उसका नोटिफिकेशन या नोटेशन को हम लोग बोल देते हैं क्या, Strain. Deformation जनरली ये रिप्रेजेंट किया जाता है शुरुआत के ओरिजिनल लेवल से या ओरिजिनल साइज से या ओरिजिनल लेंथ के रिस्पेक्ट में। कितना डिफॉर्मेशन हुआ है इसको हम लोग बा-, बो-, बोलते हैं Strain. मतलब डिफॉर्मेशन, सिंपल सी बात करना है, Strain का मतलब deformation with respect to original dimension के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं। अब डिफॉर्मेशन अलग-अलग टाइप के हो सकते हैं, खींच सकता है तो पॉजिटिव, दब सकता है तो निगेटिव। जब हम एक तरफ लॉन्गिट्यूडनल फोर्स लगाएँगे तो खींचेगा एक डायरेक्शन, तो उसके लेटरली डिक्रीज भी होगा, तो उसके कोरस्पॉन्डिंग हम लोग बात करते हैं लेटरल Strain. तो मैं सबसे पहले हेडिंग डालता हूँ type of Strain, type of, या इसको समझना Strain क्या है। पहले एक सिंपल सा एग्जांपल या टाइप से स्टार्ट करते हैं, छोड़ो सारे देख लेंगे। टाइप ऑफ Strain, एक बोलते हैं हम लोग नॉर्मल Strain और दूसरा शियर Strain. हम लोग बात करते हैं नॉर्मल Strain और शियर Strain, यही हम लोगों ने देखा था स्ट्रेस में। नॉर्मल Strain दो क्लासिफाइड है, longitudinal strain and lateral strain. Shear strain ठीक है, क्लियर है। अब लॉन्गिट्यूडनल Strain फर्दर दो कैटेगरीज में क्लासिफाइड हो रहे हैं, टेंसाइल Strain और compressive strain. Clear? Compressive strain. Normal strain का मतलब लोड के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में हम लोग बात कर रहे हैं, उसको हम लोग नॉर्मल Strain बोल रहे हैं। क्लियर है? अभी बड़े ध्यान से देखना, मैं यहाँ से एक एक करके बात करता हूँ, कहानी सोल्व करता हूँ। तो फर्स्ट हेडिंग में डालता हूँ नॉर्मल Strain. फर्स्ट क्या है? नॉर्मल Strain. इसका जो मेजरमेंट होता है वो होता है एक्सटेंसोमीटर। नॉर्मल Strain का हम लोग मेजरमेंट जनरली करते हैं, उसका इंस्ट्रूमेंट का नाम है एक्सटेंसोमीटर। और आगे देखेंगे Strain रोसेट भी बोलते हैं, वो हम लोग देखेंगे डिटेल से बाद में, हम लोग देखेंगे कि क्या है। तो नॉर्मल Strain क्या है? Deformation per unit length. Normal strain का सिंपल लॉजिक क्या है कि deformation Per unit length, deformation per unit length क्या है समझिएगा। मान लीजिए एक बॉडी है, ठीक है, अभी हम लोग एक चीज पे फोकस कर रहे हैं, नॉर्मल है, फोकस कर रहे हैं। इसके ऊपर मैंने फोर्स लगाया, जब मैं फोर्स लगाया P, लोड क्या है P, तो इसका इलोंगेशन होगा। इलोंगेशन क्या हुआ, ये पूरा का पूरा इलोंगेट, ये इस तरीके से क्या हो गया, इलोंगेट हो गया, ठीक है। यहां से P लग गया, यहां पे P लगा हुआ है। ये जो ओरिजिनल डायमेंशन थे दैट इज L, ये ओरिजिनल डायमेंशन क्या है L। अब इसका डायमेंशन जो बढ़ के हुआ है that is L plus delta L। क्या है, L प्लस डेल्टा L। तो मैंने बोला क्या, डिफॉर्मेशन पर यूनिट लेंथ। तो Strain जो है नॉर्मल को हम लोग Strain एप्सिलॉन से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। Epsilon is equal to delta L divided by original length that is L। Delta L लिख लो, डेल एल लिख लो, बात एक ही है। हालांकि यहां पे डेल्टा जो होता है बिल्कुल छोटे छोटे से डिफरेंशियल इन लेंथ होते हैं। अभी हम लोग उस पर बात करेंगे कि क्या है। This is the L plus delta L, बढ़ा कितना से है डेल्टा एल, तो delta L divided by original length, this is the ये। अब इसी में देखो नॉर्मल Strain में this is the tensile, tensile. और अगर मैं कंप्रेसिव फोर्स लगाता हूं, समझना, अगर मैं कंप्रेसिव फोर्स लगाता हूं, समझना कि क्या है, तो कंप्रेसिव यहां से समझना, ये क्या है, टेंसाइल Strain है। यहां से टेंसाइल Strain हम लोगों ने देखा। कंप्रेसिव Strain होगा तो मैं पहले मान लीजिए ये लेंथ है और ये ओरिजिनल लेंथ है, ये क्या है समझना, मैं काम चोरी कर दिया लेकिन दिमाग लगा दिया। ये है ओरिजिनल लेंथ एल, हमने फोर्स लगाया कंप्रेशन, हमने फोर्स लगाया कंप्रेशन। अब आफ्टर सम टाइम लोड लगाए तो डिफॉर्मेशन हो गया यहां पे। अब इसका डिफॉर्मेशन क्या हुआ, एल माइनस डेल्टा एल, क्या हुआ, लोड पहले ये L is the original length, अब इसका लेंथ क्या हुआ, डिक्रीज हो गया। तो फिर से अगर delta L is equal to change in length delta L upon L, ये क्या हो गया, कंप्रेसिव Strain. इसको क्या बोलते हैं, कंप्रेसिव Strain. इसका मतलब सिंपल समझिएगा कि नॉर्मल Strain क्या है, समझना आराम से। नॉर्मल Strain, थोड़ा सा एक लाइन और मैं डेप्थ जा रहा हूं, बड़े ध्यान से देखना। Change in normal length, change in normal length divided by original normal length, original normal length, original normal length. Clear है? अब ध्यान से देखना कि क्या है। इसका मतलब Strain is equal to actual में डेल्टा एल अपॉन एल है। अभी हम लोगों ने थोड़ा सा ये लिखा Strain is equal to delta L upon L, लेकिन this is not a correct, लेकिन हम लोग यही लेते हैं। एक्चुअल में क्या होता है, Strain is equal to actual में कितना होता है, एक्चुअल में Strain क्या होता है, that is small L divided by, ठीक है, स्मॉल डेल्टा या डी डेल्टा लिख लो, D delta divided by D L. अब डी डेल्टा क्या है ये समझना, डिफरेंशियल इलोंगेशन, डिफरेंशियल इलोंगेशन या स्मॉल इलोंगेशन। एक्चुअल में हम लोग जो एनालिसिस करते हैं, अभी बात करते हैं, और ये क्या है, डिफरेंशियल लेंथ है। क्या है, डिफरेंशियल लेंथ। ये नहीं कोई बताएगा लेकिन मैं बात कर रहा हूं, ध्यान से देखिएगा। डिफरेंशियल इसका मतलब ये स्मॉल लेंथ, एक्चुअल में ये होना चाहिए, लेकिन मुद्दा को थोड़ा सा नॉर्मल बनाने के लिए मसला को हम लोग टोटल लेंथ, यहां पे कितना चेंजिंग हुआ ये हम लोग देखे, टोटल कितना हुआ ये हम लोग देखे, सीधा कहानी खत्म। लेकिन एक्चुअल में कितना होगा, इस लेंथ पे कितना चेंज हुआ, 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 इस तरीके का दिस इज द ओरिजिनल। ये एक्चुअल में Strain का लॉजिक है। एक्चुअल में लॉजिक क्या है, डी डेल्टा मतलब डिफरेंशियल इलोंगेशन, मतलब स्मॉल इलोंगेशन, किसमें, स्मॉल लेंथ में स्मॉल इलोंगेशन होना चाहिए। इसका रेशियो को हम लोग बोलते हैं क्या, Strain. लेकिन हम लोग प्रैक्टिकली इसको इतना कॉम्प्लिकेटेड नहीं बना करके हम लोग इसी तरीके से कर देते हैं। तो सिंपल सी बात, यहां से ये, ये पॉजिटिव हो सकते हैं और निगेटिव हो सकते हैं। पॉजिटिव हो रहे होंगे मतलब टेंसाइल फोर्स लग रहा होगा, निगेटिव हो रहे होंगे इसका मतलब कंप्रेशन फोर्स लग रहा होगा। निगेटिव डेल्टा एल का मतलब कंप्रेसिव फोर्स लगा होगा, डिक्रीज इन लेंथ हो रहा होगा। पॉजिटिव डेल्टा एल का मतलब टेंसाइल फोर्स लगा होगा, इंक्रीज इन लेंथ हो रहा होगा। दिस इज द कंडीशन। तो हम लोगों का लॉन्गिट्यूडनल Strain समझ में आया कि क्या है, लॉन्गिट्यूडनल Strain समझ में आ गया कि क्या है।
क्लियर है? अब ध्यान से देखिएगा, इसको मेजरमेंट किससे करते हैं? एक्सटेंसोमीटर से, मैं बोल रखा हूं। अब ध्यान से देखना, strain is equal to delta L divided by L. Change in length मान लीजिए 20 एमएम है, मान लीजिए, तो इसका मतलब क्या हुआ 20 एमएम, और ओरिजिनल लेंथ मान लीजिए मीटर में है, एक मीटर है तो 1000 एमएम, एमएम से एमएम कैंसल, इसका मतलब Strain जो है डायमेंशनलेस नंबर है। Strain is dimensionless number. क्या है ये? डायमेंशनलेस नंबर है। क्लियर है? और नॉर्मल कितने होंगे? लॉन्गिट्यूडनल और लेटरल होंगे, ये बात हम लोग देख ही रहे हैं। अब मुझे क्या करना है, फिर लेटरल Strain के ऊपर आना है। लेटरल Strain, तो टेंसाइल Strain क्या है समझ में आया कि चेंज इन लेंथ हो रहे होंगे, इंक्रीज इन लेंथ हो रहे होंगे। कंप्रेसिव Strain क्या है, डिक्रीज इन लेंथ हो रहे होंगे। कहानी खत्म। अब हम लोगों को क्या करना है, नॉर्मल या लेटरल Strain देखना है कि लेटरल क्या है। तो मैं इसको इग्नोर करता हूं, इरेज करता हूं। अब इसको थोड़े से अच्छे से समझना कि क्या कह रहा हूं मैं। लेटरल Strain सेकेंड क्या है, लेटरल Strain क्या होता है, हम लोग पहले इसको देखते हैं। इसको मैं थ्री डायमेंशनली देखता हूं। हो क्या रहा है, कोई ऐसा है जो फ्लेक्सिबल है, मैं खींचूं तो दिखे कि कम हो रहा है? कुछ नहीं है, कुछ तो होगा, रबड़ उबड़ है, राउंड कुछ है। चलिए समझिएगा, मान लीजिए फील करो कि कोई ब्लॉक है जिसको मैं खींच रहा हूं, तो उसका डायमेंशन, उसका डायमीटर या क्रॉस सेक्शन उसका क्या होगा, डिक्रीज होगा। जैसे मैं इसको खींचना स्टार्ट किया तो ये जब मैं खींचना स्टार्ट किया तो ये तो लेंथ तो बढ़ेगा, लेकिन ये जो लेटरल डायमेंशन है, इसका डायमीटर जो है ये डिक्रीज होगा। क्या होगा? डिक्रीज होगा। अगर ये सर्कुलर है तब तो डायमीटर डिक्रीज होगा, अगर ये रेक्टेंगल होता तो क्या होता कि ये डायमेंशन और ये हाइट और डेप्थ दोनों क्या होते, चेंज होते। अब यही है लेटरली, मतलब लोड के परपेंडिकुलर डायमेंशन को हम लोग लेटरल डायमेंशन बोलते हैं। तो लोड मैंने ऐसा लगाया, लेटरली Strain का मतलब ये वाले डायमेंशन डिवाइडेड बाय इसका ओरिजिनल डायमेंशन, इसको हम लोग बोलते हैं लेटरल Strain. बड़े ध्यान से देखिए, मैं कोशिश कर रहा हूं कि समझ में आ जाए, समझाने की कोशिश कर रहा हूं। मान लीजिए ओरिजिनल डायमेंशन ऐसा था, मान लीजिए ओरिजिनल डायमेंशन ऐसा था, क्या नहीं छोड़ दीजिए। ये ओरिजिनल डायमेंशन ऐसा था, ठीक है। हमने इसके ऊपर फोर्स लगाया P, P। After some time ये जो हुआ है ये इंक्रीज हुआ है लेंथ, लेकिन इसका डायमीटर जो है, सर्कुलर सेक्शन था, इसका डायमीटर जो है वो डिक्रीज हो गया है। क्या हो रहा है? डिक्रीज हो रखा है। ये ओरिजिनल लेंथ एल है, लेकिन ये वाला जो हुआ है एल प्लस डेल्टा एल हुआ है, एल प्लस डेल्टा एल है, एल प्लस डेल्टा एल है, ठीक है। अब ध्यान से देखिएगा कि क्या मैं कहना चाह रहा हूँ। यहाँ पे ये वाला ये ओरिजिनल डायमीटर था डी, और ये वाला अब डायमीटर क्या बचा है, D minus delta D, D minus delta D. देखो यहाँ पे लेंथ क्या हुआ है, चेंज हुआ है, इंक्रीज, लेकिन डायमीटर इसका क्या हुआ है, डिक्रीज हुआ है। इसका डायमीटर क्या हुआ है, डिक्रीज। तो इसका ओरिजिनल डायमेंशन क्या था, यहाँ से और क्लियर होगा। इसका ओरिजिनल डायमेंशन क्या था, डी, चेंज हुआ कितना है, माइनस डी। क्लियर। तो यहाँ से अगर मैं लेटरल Strain देखना चाहूँ, लॉन्गिट्यूडनल Strain पहले देखता हूँ, लॉन्गिट्यूडनल Strain मैं देखता हूँ तो मैं क्या कहूँगा, delta L divided by L. ये एल क्या है, पॉजिटिव में है। और अगर मैं लेटरल Strain देखता हूँ तो मैं क्या बोलूँगा, ओरिजिनल डायमेंशन क्या है, डी, कैपिटल डी, बाद में डायमीटर क्या हुआ है, डी माइनस डेल्टा डी। तो अब कितना से डिफॉर्मेशन हुआ है, डेल्टा डी से, डेल्टा डी से क्या हुआ है, चेंजिंग हुआ है। तो this is the lateral dimension, this is the lateral dimension. ये तो सर्कुलर सेक्शन के लिए हुआ। यहीं से, यहीं से अगर मैं कंप्रेशन फोर्स लगाऊँ तो ये वाला, समझना, ये वाला कंप्रेशन फोर्स अगर मैं लगाऊँ, टेंसाइल समझ में आ गया। अब अगर मैं ओरिजिनल डायमेंशन को चेंज कर दूँ, कंप्रेसिव समझना कि क्या हो रहा है। ओरिजिनल डायमेंशन क्या है, ये वाला है ओरिजिनल डायमेंशन, ये वाला ओरिजिनल सेक्शन है, ये क्या है? ओरिजिनल सेक्शन जो फुल्ली डार्क है, ये क्या है? ओरिजिनल सेक्शन। फोर्स मैंने कैसा लगाया इसके ऊपर? कंप्रेशन में P। ये फोर्स कैसा लगाया मैं? कंप्रेशन में P। ठीक, ठीक है। जब मैंने फोर्स कंप्रेशन में लगाया तो पहले जो लेंथ था L, that is L original length. अब ये कंप्रेशन में फोर्स लगाया तो ये डायमेंशन क्या हुआ? Change, that is delta L। और ओरिजिनल डायमेंशन क्या था? ये D, लेकिन अब कितना हो गया है? ये D plus delta D। Diameter कितना हो गया है? बढ़ गया है। तो जब कंप्रेशन फोर्स लगा रहे होंगे तो लॉन्गिट्यूडनल Strain जो हो रहा होगा निगेटिव हो रहा होगा और लेटरल क्या हो रहा होगा? पॉजिटिव हो रहा होगा। क्लियर है? अब ध्यान से देखना, लेटरल Strain मतलब इन दोनों का साइन क्या है? अपोजिट। अगर मैं कंप्रेस करूंगा तो लेटरली इंक्रीज होगा, अगर मैं टेंसाइल करूंगा तो लेटरली डिक्रीज होगा। क्या होगा? लेटरली डिक्रीज होगा। यहां तक ये बात समझ में आया। इन्हीं दोनों का रेशियो को बोलते हैं Poisson ratio, P O I double S I O N, Poisson ratio. क्या है? Lateral strain, lateral strain divided by longitudinal strain, longitudinal strain क्या है ये? अब देखो ये दोनों साइन में क्या है? निगेटिव साइन है, इसलिए हम लोग एक साइन क्या लगा देते हैं? निगेटिवली लगा देते हैं। That is the Poisson ratio, this is the Poisson ratio. तो पॉइजन रेशियो का रिप्रेजेंटेशन जो होता है म्यू से हम लोग नोटेट करते हैं। Mu Poisson ratio is equal to lateral strain divided by longitudinal strain. और ये देखो एक साइन क्या है, पहले क्या था? ये पॉजिटिव ये निगेटिव, अब क्या हुआ? ये निगेटिव ये पॉजिटिव। अगर कंप्रेशन फोर्स लगाए तो ऐसा टेंशन में पहले देखे ही थे। अब यहां पे मैं नॉन सर्कुलर, ये सब ये सेक्शन कैसा था? सर्कुलर सेक्शन पे हम लोग बात कर रहे थे। क्या है? सर्कुलर सेक्शन पे हम लोग बात कर रहे थे। अगर नॉन सर्कुलर सेक्शन हो तो क्या होगा ये हम लोग को देखना है, थोड़ा सा और क्लियर होगा कि क्या हो रहा है। इसको मैं मिटा रहा हूं।
और क्यूबॉइड देखते हैं। मतलब एक डायमेंशन ऐसा, ठीक है, ऐसा, बड़े ध्यान से देखना, ये ये कित, कितना टाइम हो गया, वाह, ठीक है, ये अब मैंने फोर्स लगाया इसके ऊपर, ये इसका लेंथ एल है, ये एच है, और ये क्या है, बी है, और ये क्या है, एच है, ठीक है, एच। अब मैंने फोर्स लगाया, क्या हुआ, और मैंने क्या लगाया, फोर्स लगाया, मैंने क्या लगाया, फोर्स लगा लिया, टेंसाइल। जब टेंसाइल लगाया तो ये वाला डिक्रीज हुआ होगा, और ये भी डिक्रीज हुआ होगा, और ये लेंथ क्या हुआ होगा, बढ़ा होगा, क्या होगा, बढ़ा हुआ होगा। इसका मतलब ये जो डायमेंशन हुआ होगा अब ऐसा हुआ होगा, ऐसा हुआ होगा, ऐसा हुआ होगा, और यहां पे ये इसके अंदर है, ध्यान से इसके अंदर जा रहा हूं, और ये वाला डायमेंशन ध्यान से देखना, ये वाला डायमेंशन इससे भी छोटा हुआ होगा, यहां पे ये छोटा हो रहा होगा, और हाइट में भी, और ये वाला, और यहां से ये डायमेंशन, यहां से ये डायमेंशन छोटा हो रहा होगा, इसके अंदर है ये डायमेंशन। मैं तो फिगर बना ही सकता हूं ना, ध्यान से देखना कि कैसे हम लोग बात कर रहे हैं। ये डायमेंशन छोटा हुआ होगा, ये डायमेंशन देखो, ये डायमेंशन से ये डायमेंशन छोटा हुआ होगा, और ये डायमेंशन क्या हो रहा है, ये, ये जबरदस्त, ठीक है। तो ओरिजिनल एल, एल, और जब चेंज हुआ होगा ये वाला लेंथ तो L plus delta L, triangle है डेल्टा एल। अब ध्यान से देखिएगा, ये वाला डायमेंशन क्या होगा, पहले एच रहा है, हाइट क्या है इसका, एच, अब क्या रहा है, H minus D H, del H, del H लिखते हैं भाई ऐसा। और ये वाला क्या रहा है, पहले बी, अब क्या रहा है, बी माइनस डेल बी मान लीजिए। कहानी खत्म। अब लॉन्गिट्यूडनल Strain जो हुआ है positive, delta L upon L. Lateral strain क्या हुआ है, देखो डी तो है ही नहीं तो मैं एच से लिखूंगा। क्या हुआ देखो, माइनस में कंप्रेशन डिक्रीज हो रहा है तो माइनस में del H divided by H, और लेटरल Strain दूसरा क्या हुआ होगा, माइनस में del B divided by B, और पॉइजन रेशियो अभी भी क्या है। अब इसी में जब थ्री डायमेंशनली वॉल्यूमेट्रिक एनालिसिस हम लोग देखेंगे Strain का, वॉल्यूमेट्रिक Strain एनालिसिस देखेंगे तो हम लोग देखेंगे कि क्या हो रहा है। जब थ्री डायमेंशनली देखेंगे, तीनों एक्सिस के ऊपर खींचने वाला फोर्स लग रहा होगा तो Strain क्या होगा, पॉइजन रेशियो क्या होगा, ये सब हम लोग देखेंगे बड़े आराम से, कोई दिक्कत की बात इसमें नहीं है। ठीक है, ठीक है, क्लियर है। अब ध्यान से देखिएगा कि लेटरल Strain क्या है, कहानी समाप्त। अब मेरे से एक चीज, छोटा चीज पूछ रहा है कि शियर Strain क्या है। हम लोग शियर Strain हम लोग देखेंगे कि क्या है। चलिए हटाऊं मैं इसको। अब पहली बात तो हम लोग शियर Strain करने से पहले हम लोग को थोड़ा सा सीखना होगा कि शियर लगता कैसे है, और सीखना क्या है इसके ऊपर तो पिछले डेढ़ घंटे से हम लोग बात कर रहे हैं कि शियर लगता कैसे है। सिंपल सी बात है, बड़ा लॉजिकल है, बड़ा ध्यान से देखेंगे। कोई सरफेस है और ये रिजिड है, इसके ऊपर एक ब्लॉक रखा हुआ है, इसके ऊपर एक ब्लॉक रखा हुआ है इस तरह का। अब प्लेन के पैरेलली अगर मैं फोर्स लगाता हूं तो ये ब्लॉक डिफॉर्म होना चाहेगा। समझिएगा, इस प्लेन के, इस प्लेन के अगर पैरेलली मैं इस तरीके से फोर्स लगाता हूं तो ये डिफॉर्म होना चाहेगा लोड लगने के बाद, ये ऐसा दिखना स्टार्ट होगा। बड़े ध्यान से देखना, मैं इसका थ्री डायमेंशनल व्यूज भी बताऊंगा। ये क्या है इस तरीके से। अब ये देखो, शियर से कभी भी डायमेंशन चेंज नहीं होगा, शियर से लेंथ कभी भी बढ़ेगा नहीं, घटेगा नहीं, शियर से हमेशा डिफॉर्मेशन होगा। ठीक है, शियर से कभी भी लेंथ के ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, शियर से डिफॉर्मेशन होगा। चेंज इन क्या होगा, उसका शेप चेंज होगा, उसका डायमेंशन चेंज नहीं होगा, मतलब लेंथ चेंज नहीं होगा, विड्थ चेंज नहीं होगा, ये चेंज नहीं होगा, उसका डिफॉर्मेशन होगा। ये वाले एंगल जो है ना, इसको बोलते हैं, इसका मतलब ये वाले पे शियर फोर्स और शियर का मतलब इक्वल एंड अपोजिट, तो इस तरीके से क्लियर है। ये वाले डिफॉर्मेशन जो हुए, दिस इज द, मान लीजिए डेल्टा एक्स वाई मैंने लिख लिया, डेल्टा क्या है, डेल एक्स लिख लिया, चलिए एक्स लिख लिया, एक्स डायरेक्शन में डेल्टा एक्स। और ये जो हाइट है, मान लीजिए कोई सा भी डायमेंशन ले लीजिए, एल ले लीजिए, तो ये जो टेन थीटा हुआ ना, टेन थीटा जो हुआ, या इसको कहीं कहीं पे टेन गामा लिखा जाता है, is equal to perpendicular divided by A, delta x divided by L. क्या होगा, delta x divided by L. ये जो डिफॉर्मेशन होता है थीटा, ये बहुत कम होता है, इसलिए टेन थीटा को हम लोग थीटा लिख देते हैं, is equal to delta x divided by L, और इसी को हम लोग बोल देते हैं शियर स्ट्रेन। ये तो छोटा सा कैरेक्टरिस्टिक्स हुआ कि क्या है शियर स्ट्रेन। हम लोग इसको और डिटेल से जब अंदर में जाएंगे तो हम लोग देखेंगे कि क्या हो रहा है। This is the shear strain, this is the shear strain, strain, this is the shear strain. Clear है या नहीं? अब इसको मैं थोड़ा सा थ्री डायमेंशनली बना करके कोशिश करता हूं कि कैसा लग रहा होगा। ये एक लेंथ इधर डिफॉर्मेशन का मैं बनाता हूं डायरेक्ट, बड़े ध्यान से देखिएगा, डिफॉर्मेशन का मैं बनाता हूं कि क्या हो रहा है, या चलो डिफॉर्मेशन का ही बनाते हैं। ऐसा, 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 अरे हम लोग हाथ से ही इतना अच्छा बनाएंगे ना कि अच्छे अच्छे लोग फिगर भी नहीं दिखा पाएंगे। ये क्या है? प्लेन। ये क्या है? प्लेन के ऊपर स्टेबल है। ऐसा हमने फोर्स लगा दिया, ये पहले ओरिजिनल पोजीशन पे रहे होंगे ऐसा, और ये पहले ऐसा रहे होंगे, ठीक है, इसको ये, ठीक है, ये इसको ओरिजिनली अगर हम लोग देखें और तो ये ऐसा दिख रहा होगा शुरुआत में, ठीक है, ये ऐसा। मान लीजिए ये थीटा डैश है, थीटा डैश से ये नीचे जा रहा है। जब मैंने फोर्स लगाया, जब मैंने फोर्स लगाया तो यहां पे शियर जनरेट, इसको इक्वल एंड अपोजिट से यहां, और हेड टू हेड इस तरीके से, और हेड टू हेड टेल पे बात यहां से भी होगा। इस तरीके का जो फोर्स लग रहा होगा और यहां पे जो एंगल बना रहा होगा गामा एक्स वाई या थीटा, थीटा, थीटा डैश है, थीटा है, इसको हम लोग बोलते हैं। यहां पे क्या हो रहा होगा, डेल्टा एक्स और ये दिस इज द एल। तो टेन यहां से अगर देखता हूं मैं, tan gamma X Y shear is equal to delta X divided by L. ये बहुत बड़ा नहीं होता एक्चुअल में, दिखता भी नहीं है। तो tan theta is equal to theta, अगर छोटा हो तो थीटा, तो gamma X Y is equal to delta X Y L, this is the shear strain. अब ये कैसे हो रहा है, इसके लिए एक फिगर हम लोग देखते हैं। देखिएगा ओबीएस में फिगर लगा होगा शियर स्ट्रेस, शियर Strain का सबसे ऊपर। एक मैं सिस्टम दिखाता हूं ऐसे ही आपको समझने के लिए कि सिस्टम में क्या है। देखिए, देखिए ऊपर, देखिए ऊपर में जो पिंक कलर टाइप पे दिख रहा है वो क्या है, एक तरीके से रिजिड है और ऊपर से इस तरीके का ब्रैकेट लगा हुआ है और उसके ऊपर से हम फोर्स डाल रहे हैं। तो देखिए डिफॉर्मेशन कैसा हुआ है, शियर डिफॉर्मेशन हुआ है, रबर ब्लॉक है, शियर डिफॉर्मेशन हो रहा है। ऐसे ही मैंने इस तरीके से दिखाया कि ये फिक्स है और इसके ऊपर इस तरीके का फोर्स लगा रहा है, डिफॉर्मेशन ऐसा, ऐसे ही डिफॉर्मेशन हो रहा है, दैट इज शियर Strain. ठीक है, शियर Strain क्लियर है ना। चलिए next and last, volumetric strain. क्या है? वॉल्यूमेट्रिक Strain. एक छोटा सा है वॉल्यूमेट्रिक Strain.
Volumetric strain, volumetric strain, volumetric strain is equals to change in volume divided by original volume, that is volumetric strain. ये इतना छोटा टर्म नहीं है, इसी को हम लोग डिटेल से आगे देखेंगे। सबसे लास्ट में, इस टॉपिक के सबसे लास्ट में मैं इसको दिखाऊंगा कि क्या है। बस एक नाम मैंने बताया कि वॉल्यूमेट्रिक Strain भी होता है, कैसे होता है हम लोग देखेंगे कि क्या होता है। जैसे अभी हम लोगों ने लेटरल Strain देखा था, तो पहले वाला जो वॉल्यूम रहा होगा और उससे वॉल्यूम घटा होगा कि बढ़ा होगा, ये हम लोग के मटेरियल के ऊपर डिपेंड करेगा, कितना स्ट्रेस लगा रहे हैं इसके ऊपर डिपेंड करेगा कि क्या हो रहा होगा। ठीक है, तो उसके corresponding change in volume, change in volume divided by original volume, that is volumetric strain. तो यहां पे क्या लिख रहा हूं, change in volume, change in volume divided by original volume, change in volume divided by original volume, this, that is this one. This is all about simple stress and simple strain के बारे में हम लोगों ने बहुत ही डिटेल से हम लोगों ने कवर कर लिया है, इसमें कोई भी दिक्कत होनी चाहिए ही नहीं। ठीक है, Simple Stress and Strain में हम लोगों ने कवर कर लिया है। अब छोटे-छोटे और डिटेल से मैं बात करूंगा, लेक्चर ऑलरेडी बड़ा हो चुका है, कि सिंपल अगर मैं देखूं कि स्ट्रेस और प्रेशर में क्या डिफरेंस है, जो मैंने बोला था लास्ट में बताऊंगा। स्ट्रेस एंड प्रेशर में क्या डिफरेंस है, इसको हम लोग दो तीन मेजर डिफरेंस को हम लोग आइडेंटिफाइड करते हैं। सबसे पहली बात स्ट्रेस, मैं छोटा सा हल्के से बात कर रहा हूं, स्ट्रेस एंड प्रेशर में डिफरेंस क्या है इसको समझना। पहला तो क्या है कि स्ट्रेस जो है ये क्या है, टेंसर क्वांटिटी है, पहला ही डिफरेंस जो कि बहुत ज्यादा समझने में काम नहीं देता है। और ये प्रेशर जो है स्केलर क्वांटिटी है, क्या है, स्केलर क्वांटिटी है। दूसरा क्या है, स्ट्रेस जो होगा वो आप कंप्रेसिव फोर्स, कंप्रेसिव भी हो सकता है और टेंसाइल भी हो सकता है, लेकिन प्रेशर जो होगा ऑलवेज जो होगा ऑलवेज कंप्रेशन ही होगा, प्रेशर कभी भी टेंसाइल में होगा ही नहीं। Stress always सॉलिड में होंगे और ये सॉलिड में भी हो सकते हैं और लिक्विड में भी हो सकते हैं ये। अब मेजर फर्क क्या है समझिएगा। स्ट्रेस जो है इंटरनल रेसिस्टेंस है, इसके बारे में मैं बहुत बात किया हूँ। इंटरनल रेसिस्टेंस है, स्ट्रेस क्या है? इंटरनल रेसिस्टेंस है, इंटरनल रेसिस्टेंस है और इसका stress is equal to internal resistance divided by area, that is ये न्यूटन पर एमएम स्क्वायर, इसका क्या है? एसआई यूनिट है। हम लोग बात करें जो प्रेशर होता है ये ऑलवेज एक्सटर्नल होता है और ऑलवेज कंप्रेसिव होगा। ऑलवेज क्या होगा? External load per unit area. इसका मतलब ये एक्सटर्नल है और एक इंटरनल है। यहां पे भी pressure is equal to load divided by area, यहां पे ये है जो सिमिलर है, जिससे देख करके पता नहीं चलता है कि क्या हो रहा है। ठीक है, तो आप ध्यान से देखिएगा कि ये कंप्रेशन में हो सकता है, टेंसाइल में हो सकता है। प्रेशर ऑलवेज कंप्रेशन में होगा, ये ऑलवेज सॉलिड पे लगेगा, ये सॉलिड और लिक्विड पे भी लग सकता है, तो ये कोई बहुत बड़ा मेजर नहीं है। इंटरनल रेसिस्टेंस का ये internal resistance per unit area है, तो internal resistance force per unit area है। यहां पे pressure is equal to P upon pressure, load upon area, external load per unit area है। ये मेजर है। ये चीजें आपको ध्यान देना है कि स्ट्रेस जो है इंटरनल रेसिस्टिव क्वांटिटी है और प्रेशर जो है एक्सटर्नली आप लगा रहे हो। प्रेशर कभी भी टेंसाइल में नहीं लग सकता है, प्रेशर हमेशा कंप्रेशन में ही लगेगा। स्ट्रेस जो है टेंशन में भी रह सकता है, कंप्रेशन में भी रह सकता है, हम लोग देखे हैं बहुत सारी बातें। ठीक है, ये लिक्विड पे भी लग सकता है, सॉलिड पे भी लग सकता है प्रेशर, और ये हमेशा क्या होता है, सॉलिड पे ही लगता है। तो ये तो सिंपल सी बातें हैं, हम लोग इसको और डिटेल से हम लोग देखेंगे नेक्स्ट क्लास में। इसका एक छोटा सा मेरे पास एक फोटो टाइप पे है जो प्रेशर और स्ट्रेस में डिफरेंस बता रहा है, एक बार लगाइएगा computer master ji, pressure and stress में डिफरेंस एक लगा होगा ओबीसी ओबीएस में, स्ट्रेन के नीचे सेकंड पर से देखिएगा। Understanding the major difference between stress and pressure, one can know the key separating points between one and the other. We know that pressure is an external quantity that affects the object from the outside. Inside से इसका कोई मतलब नहीं है। Whole stress affect the object from the inside.
जहां while, while, sorry, while stress क्या है, इनसाइड अफेक्ट कर रहा है। In order to, in order to understand the effect of stress, better it is important to understand the relationship between stress and strain. वो बाद में हम लोग देखेंगे। स्ट्रेस के बारे में क्या कर रहा है, stress can be defined as the internal resistive force to the deformation per unit area, जो हम लोगों ने लिखा। एक्सटर्नल है force applied per unit area external. Stress can be represented as strain divided by Young's modulus of elasticity, लेकिन यहां पे ऐसा कुछ भी नहीं हो सकता है। ये है due to stress the pressure will not be developed. Stress के वजह से प्रेशर नहीं डेवलप होता है, लेकिन due to pressure stress will be developed. ये ध्यान से देखिएगा, जब हम लोग किसी के ऊपर प्रेशर लगा रहे हैं, एक्सटर्नल फोर्स लगा रहे हैं पर यूनिट एरिया, तो स्ट्रेस डेवलप होगा, लेकिन आप किसी के ऊपर प्रेशर लगा रहे हो तो स्ट्रेस डेवलप नहीं होगा। Stress can be either a positive और अ निगेटिव फोर्स, इसका मतलब कंप्रेसिव हो सकता है, टेंसाइल हो सकता है, जिसको हम लोग देखें। प्रेशर इज ऑलवेज पॉजिटिव, मतलब कंप्रेशन को यहाँ पे पॉजिटिव ले रहा है और टेंसाइल को यहाँ निगेटिव ले रहा है, तो पॉजिटिव फोर्स का मतलब कंप्रेशन, उसी को नीचे लिखा हुआ है। स्ट्रेस में भी टेंसाइल, कंप्रेसिव एंड शियर हो सकता है। प्रेशर इज ऑलवेज कंप्रेसिव हो सकता है। Pressure is exerted externally, stress is developed internally. वही एक ही चीज को तीन बार लिखा जो कि हम लोगों ने किया। This is the stress and pressure का डिफरेंस है, इसमें कोई बहुत बड़ा मेजर रोल नहीं है, हम लोग देखते हैं समझते हैं फ्लूइड में भी। तो क्लियर है, तो काफी कुछ हम लोगों ने सीखा। तो simple stress and simple strain, shear का साइन कन्वेंशन, ये सब बहुत ही डिटेल से हम लोगों ने देखे हैं। अब नेक्स्ट लेक्चर हमारा जो आएगा हुक्स लॉ का, वो यूट्यूब पे नहीं आएगा, ठीक है। स्ट्रेस एंड स्ट्रेन और हुक्स लॉ, इन दोनों के बीच में अब हम लोग रिलेशनशिप जनरेट करेंगे, फिर मैकेनिकल का मैकेनिकल प्रॉपर्टीज देखेंगे मटेरियल का, उसके बाद फिर हम लोग जाएंगे इनडिटर्मिनेट स्ट्रक्चर का एनालिसिस, लोड के कारण कितना इलोंगेशन हो रहा है, सेल्फ वेट के कारण कितना इलोंगेशन हो रहा है, डिफ्लेक्शन, डिफ्लेक्शन कितना हो रहा है, ये सब हम लोग डिटेल से देखेंगे। थर्मल स्ट्रेस कैसे डेवलप हो रहा है, इलास्टिक कांस्टेंट कितना हो रहा है, फिर हम लोग न्यूमेरिकल करेंगे जम के जम के, ठीक है। ऑब्जेक्टिवली और सब्जेक्टिवली मैं छाट रहा हूं, आराम से हम लोग बहुत डिटेल से करेंगे। अभी एक दो दिन, दो तीन लेक्चर और थ्योरेटिकली आएगा, क्योंकि हुक्स लॉ और स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व जो एक ही है, एक ही में हम लोग लेंगे। मैकेनिकल प्रॉपर्टी ये सबसे ऑब्जेक्टिवली क्वेश्चन जनरली आता है, थ्योरेटिकली क्वेश्चन आता है, न्यूमेरिकली कम आता है। न्यूमेरिकली स्टार्ट होंगे इनडिटर्मिनेट स्ट्रक्चर से, और जिसको हम लोग बोलते हैं पैरेलल कॉम्बिनेशन और सीरीज कॉम्बिनेशन मेटल का, तो उससे, और टेम्परेचर स्ट्रेस से, इलास्टिक कांस्टेंट से, फिर वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन से हम लोग इस पे देखते हैं, पॉइजन रेशियो से, ये सब पे हम लोग देखेंगे आराम से। उसके बाद टॉपिक इंट्रोडक्शन खत्म, लंबा चलेगा, ये सबसे बड़ा टॉपिक होता है इंट्रोडक्शन। और shear force and bending moment हम लोग पैरेलली स्टार्ट करेंगे एक दो दिन के बाद, ठीक है। तो गुड लक। आई, आई थिंक कि आप लोगों को लेक्चर अच्छा लगा होगा। कॉम्प्लिकेशन चीजें को मैंने बहुत आसानी से समझाने का कोशिश किया हूं मैं। आई होप कि आपको समझ में आया होगा। और ये लेक्चर मैं बार-बार कह रहा हूं, बेसिक से मैं पढ़ा रहा हूं, बिल्कुल जीरो लेवल से पढ़ा रहा हूं और बिल्कुल हीरो लेवल पे लेके जाऊंगा, इसलिए बैच का नाम ही है जीरो से हीरो, जीरो टू हीरो। और ये जो लेक्चर है GATE एस्पिरेंट्स के लिए भी उतना ही इंपॉर्टेंट है, ES वालों के लिए, JE वालों के लिए, बीटेक जो कर रहे हैं सेमेस्टर में पढ़ रहे हैं उनके लिए भी इनफैक्ट ये बहुत जरूरी है। और ये बेस सब्जेक्ट है, इसके ऊपर दो तीन सब्जेक्ट का दारोमदार रहता है, तो इसलिए इसको स्ट्रांग बनाइए, स्ट्रांग बन जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। बाकी मेरे ऊपर छोड़ दीजिए, आपका काम है सिर्फ और सिर्फ जो मैं पढ़ा रहा हूं आप पढ़ते जाना। न्यूमेरिकल आपकी मर्जी, थ्योरी जो मैं पढ़ा रहा हूं आपको उसके ऊपर काम करना है। न्यूमेरिकली आप जहां से पढ़ना चाहते हैं आप बना सकते हैं, कोई दिक्कत होता है आप मुझे बताइए। सोम एक ऐसा टॉपिक है जिसमें अगर आप सोच नहीं बढ़ाओगे, दिमाग आपका डेवलप नहीं करेगा, तब तक आप इसमें फंसे रहोगे, उलझे रहोगे। और अगर एक बार दिमा-, दिमाग डेवलप हो गया कि फोर्स कैसे लग रहा है, स्ट्रेस कैसे, क्या इक्विलिब्रियम इक्वेशन लगाना है, कैसे लगाना है, तो हम लोगों के पास बिल्कुल आसान हो जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं होगी, बड़ा आसान सा हो जाएगा। और डैम श्योर कि जब आप सोम खत्म करोगे मेरे से साथ तो आपका सब कुछ आसान हो जाएगा, ये मैं प्रॉमिस करता हूं आपसे, ठीक है। और फिर वही बात है यार, खूब सब्सक्राइब करिए, करवाइए, खूब सारा शेयर कीजिए और खूब सारा लाइक कीजिए और इस चैनल को बहुत आगे ले जाइए आप लोग भी। और कोई भी आपके लिए जरूरत पड़ता है, कोई दिक्कत होता है, आप मुझे जरूर बता सकते हैं। इसमें कोई कमी हो, चाहे ऐसे नहीं ऐसे, तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, मुझे कोई दिक्कत नहीं है इसमें, मैं दोनों हाथ से एक्सेप्ट करता हूँ। क्लियर है? Good luck, thank you so much.